भी ठीकया इनके गूंड पर गूंड क्या है जैसे हर किसी का कुछ ना कुछ गूंड आउंग कुण होता है सुने वो ना पहले बोड़े बुजुर कहते थे बड़ा आईगुनी यह लड़ी कवा आईगुनी का मतलब बड़ा दूश्ट टाइप का है मतलब सरारती टाइप का है लेकिन दूश्ट और सरारती में अंतर होता है चलिए तो पहला गुण इसका है कि भिन्न के आंस और हर दोनों में लिखिए पहला गुण भिन्न के आंस और हर दोनों में किसी एक निश्चित संख्या का अगर गुडा कर दिया जाए या भाग कर दिया जाए तो भिन्न में कोई परकार का अंतर नहीं आता है यह इसकी पहली प्रपर्टी है बताए सही है ना हम सबी को समझ में आ रहा है ना तो भिन्ने में पहली प्रपर्टी यह है कि अगर इसके अंसर हर दोनों में किसी भी एक निश्ची संख्या से गुड़ाया भाग कर दें तो उसके मान में कोई अंतर नहीं आता है सिखा उपाद्ध्या जी बिल्कुल फुल कोर्स है आज दसवी कलास है दस कलास में हमने तीन चेप्टर पढ़ा दिये खतम हो गया आगे बढ़ें चलिए ठीक है दन तो भईया क्या कहा मैंने पहला गुण क्या है आप लोग लिख लीजिए लिख लीजिए मैं लिखवाओंगा नहीं मुह से बोल रहा हूं लिख लीजिए भिन्न की किसी ओ कोई भिन्न में अंस और हर में अगर एक समान संख्या से गुणाया भाग कर दिया जाया तो भिन्न के मान पर कोई फरक नहीं पड़ता है कोई भी एक्जामपल ले लीजिए ये तीन बटा साथ हमने लिया था तीन बटा साथ में हमने उपर भी नीचे भी दो से गुड़ा किया तो भी ये छे बटा चौदा आया है और ये जो छे बटा चौदा आया है इससे हम फिर से तीन बटा साथ ला सकते हैं दो त्याइच्छ दूसाच चवदा यानि इसके मानमन कोई फरक नहीं पड़ा कोई बदलाव नहीं हुआ समझ रहे हो ना सभी कोई दिक्कत होगी तो बता दीजिए गा बिल्कुल भी सर्माई येगा नहीं बिल्कुल सर्माई येगा नहीं चलिए आगे बात करते हैं दूसरा गुण क्या है आपको कि गुड़ा वाला तो बता दिए भाई गुरुजी भाग वाला तो बता है नहीं भाग वाला भी देख लीजिए जैसे मान लेते हैं इसका एक एक जामपल और ले लीजिए ये तो मैंने एक छोटका सा एक जामपल लिया था जैसे मान लीजिए कि मैंने 16 बटा 24 लिया है समझ ना इसमें अंस में 8 से भाग किया और हर में भी 8 से भाग किया तो भाई ये दूई बटा तीन हो जाएगा न सही है कि नहीं सही है न कुछ लोग इसमें अगर confusion में होंगे अगर कुछ लोग confusion में होंगे तो वो भी देख लें इसे हम ऐसे भी कर सकते हैं 16 इसको नीचे 8 से भाग करना है एक बड़ी लाइन खीचना 24 इसमें भी 8 से भाग करना है ऐसे भी कर सकते हैं ते 8 दुना 16 और 8 तरीक 24 यानि 2 बटा 3 यह भी तरीका सही है भी सही है किसको समतुल्य फ्रेक्षण नहीं यहां फ्रेक्षण का टाइप तो मैं कल ही बता दिया था भाई यह फ्रेक्षण का टाइप नहीं है मैं सिर्फ और सिर्फ इसमें फ्रेक्षण के बारे में बता रह तो एकदम बरबाद हो गया कोई भी अगर लगवाने को सोच रहा होगा तो एटल फाइबर मत लगवाना मैंने अभी जब एक साल का रिचार्ज कर वा लिया ना सिधा 11,316 रुपय का 11,316 रुपय का जब रिचार्ज हुआ साल भर का न तो यह दोखा देने लगा और हां इसम श lamps भालता है है 2,2 stored COMRAन करो ना मैं चजाता एक दिन पर दन जायेगा और आतेशन को देनुयारो चैक सब्सक्रेंद्आ खेया हाय में अ यह हो गया पहहला यह प्रपपशिक ही कि चीकि कि से भी भी इन में अगर हर एब न सबनानों में किसी एक निशी संख्या से बिस ने त अर्थात भाज भिन्न में दूसरी भिन्न अर्थात भाजक भिन्न को उलट कर गुड़ा कर देते हैं ठीक है सुन लीजिए पहले फिर इसको लिखिएगा जब कोई दो भिन्ने हूँ जिनको आपस में एक दूसरे से भाग करना हो समझना जैसे हम एक छोटी सी बात बताएं कि हमें चार में तीन से भाग करना है तो हम चार को उपर तीन को निच्चे लिखते हैं ऐसे करते हैं लेकिन अगर हमें किसी भिन्न में भाग करना है मालो कि तीन बटा साथ हां इसमें हमें भाग करना है पांच बटा दो से समझना तो ऐसी स्थिति में क्या करते हैं प्यारे सा जाती है जो पांच बटा दो है ये दूइबटा पांच हो जाती है अब ये तीन दुना च्छा साथ पचे पैंतिस ये अंसर हो गया ये इसकी दूसरी प्रपर्टी है समझ में आया ना यानि जब दो भिन्नों को आपस में भाग करें तो ऐसी इस्तिती में पहली भिन्न को लिख लिए जाता है दूसरी भिन्न पल्टी मार जाती है ये इसके गुण प्रगुण में ही आता है दूसर कने में आप लोग बताओ छा बटा साथ और नो बटा पांच इसको हल करेंगी कितना आएगा बताईए फटा फट सभी देर ना करो भई ऐसे मजा नहीं आ रही यार सबको समझ में आ रहा है ना आ रहा ना भई या बाबू जल्दी बताओ फिर आ रहा है चलो फटा फट हा या नहीं यह दूसरा गुण हो गया इस तरह से आप लोग कर ले जाएंगे हमें जल्दी जल्दी खतम भी करना है रीडिंग इनका नामी कुछ ऐसा है रीडिंग उडिंग करके रीडिंग और टीचिंग यह कुछ और पूछ रही मतलब हम जो पढ़ा रहे हैं उससे नहीं मतलब है नहीं हम दूसरे दिजा में चलें अनुपम मौर्या ठीक है अनुपम जी बहुत अच्छे आपने ट्राई किया तो इनका मल्टीपल करेंगे नौसर तिरसट शपंचे तीस तीस बटा तिरसट यह तीन से भी कड़ जाएगा तो इनको हल करने का सही तरीका यह है कि पहले उपर वाली फ्रेक्शन ऐसे लिख लो मल्टीपल का चिन लगा के इसे पलट देंगे तो यह नौ बटा पांच का पांच बटा नौ हो जाएगा यहां पर थोड़ा ध्यान देना इनको डारेक्टली मल्टीपल नहीं करेंगे यहीं पर सरल कर लेंगे यह तीन दून अच्छा तीन तरीक का नौ तो भाईया इद्वी पंच दस और यह सात्री के काई सो जायागा अब यह कभी भी इसके आगे हल नहीं होगा ठीक है समझ मैं रहा ना अगर इसको डारेक्ट हम गुड़ा कर लेते तो भाई साहब यह तीस बटा तीर साथ हारा जो कि यह सही नहीं है सही का मतलब कमपलिट अंसर नहीं है इसके आगे अभी यह सरल होगा तो हम गुड़ा करके काटे हैं यह पहले काटे के गुड़ा करें ज़्यादा आसान यह ना वही जितना आपके हजम हो उतने खाना खाओ काहे खाके पल्टी करोगे समझे रहे हो ना एक तो खाने में मेहनत किया फिर पल्टो गए तो डबल मेहनत हो जाएगी न तो वैसे यह है कुछ लोग इसको गुड़ा करके काट तेहां नहीं पढ़ें जहार ज्यादा आच्छा रहेगा असने हाखो तुमको बुलानाना नहीं पढ़ेगा भड्लों त आप ज्यादा अच्छा रहेगा नहीं तो यह आप समझ गए यह प्रोपर्टी आप सभी समझ गए कि आगे देखिए कि हां तीसरा यदि आंसर हर बराबर हो यानि एक ही संख्या हो तो भिन्न का मान सदव एक होता है कि यदि हर और अंसर दोनों बराबर हो तो भिन्न का मान सदव एक होता है जैसे मानलो मैंने नौ बटा नौ लिखा इसमें हर और अंसर क्या है एक है न भाई हर और अंसर दोनों समान है न इसमें 101 बटा 101 मतलब क्या हुआ ऐसी स्थिति में इस तरह की भिन्नो का मान एक होता है ये इसकी property है ये सबको पता है ना किसी को कोई doubt है तो बता दो Any doubt? नहीं? चलिए अगला property देखिए यदि answer सुनने हो तो भिन्न का मान भी सुनने हो जाता है और हर को कभी भी सुनने नहीं लिया जाता याद रखना भिन्न में ठीक है अगर किसी भी fraction में आपको हर सुनने दिखरा है तो फ्रेक्षन है ही नहीं फिर क्या हो जाता है वो? infinite हो जाता है अगला property लिखिए इसका चौथा नमबर चौथा नमबर लिखिए 50% डाटा यूज हो गया भाई आज जब से रिचार्ज हुआ साल भर में पहली बार इसका डाटा यूज हो रहा है mobile डाटा कभी यूज नहीं होता था इसका आज हो रहा है पहली बार चलो ठीक है क्या बात कर रहे थे हम? यदि किसी भीन्न का हर हर नहीं अंस अगर अंस सुनने है तो पूरी भीन्न का मान सुनने हो जाता है पूरी फ्रेक्शन का मान जीरो हो जाता है अगर नीचे जीरो है जैसे देखो ये 105 है इस का मान कितना आएगा भई? जल्दी फटा फट बताओ और ये D वाले का बतादो कोई कोई D वाले का बतादो क्या आएगा भीया? जल्दी करिए फटा फट करिए फटा फट करिए आगे बढ़ते हैं बहुत जल्दी कहीं जाना नहीं बस थोड़ा देखिए कभी कभी थोड़ा बहुत बफरिंग करेगा तो डॉंट वरी बिल्कुल परिसान नहीं होना है चले आगे बढ़ें इस कमान जीरो होगा इस कमान अनन्त होगा ठीक है? एक कमान सुनने होगा एक कमान क्या होगा? अनन्त होगा इन्फाइनाइट होगा सबको समझ में आ रही बाते हैं ना? कोई दिक्कत किसी को? नहीं चल यह ठीक है कोई दिक्कत नहीं आगे बढ़ते हैं जादा इंटरनेट नहीं है मोबाइल में ये कलास बहुत बड़ी नहीं होगी ये भी याद रखना ठीक है क्योंकि मोबाइल डाटा है ज़्यादा है नहीं तो मैं बहुत देन नहीं पढ़ाऊंगा यह समझ गए आप आगला क्या है। हाँ भिन की गणतीय संक्रियाहें। आप हेडिंघ दालिए। भिन की गणतीय संक्रियाहें। पहला टॉपिक हो गया भिन के घुन हो गया। देखो स्क्रीन पे। मैंने आपसे वादा किया था चाह टोपिक का इस में से देखिए पहलाड किया खतम हो गया एव इंड कि такого कि दूसरा हेडिंग लिए भिन्न की हाणितीय संक्रियाएं संक्रियाएं में क्या-क्या पढ़ोगे देखो भाई समझो हटाओ इसको हेडिंग डाल दिये पहला है भिन्नों की तुलना करना कोई भी दो फ्रेक्शन की कंपेर कैसे करते हैं कौन छोटी है कौन बड़ी है आप मुझे यह बताओ भाई कौन बड़ा है कौन बड़ा है बताइए पहला फ्रेक्शन है जिसमें एक मान है पांच बड़ा साथ और बी कमान है चाचा छे बड़ा साथ इन दोनों में कौन बड़ा है अगर यह बड़ा है तो बोलो ए अगर यह बड़ा है तो बी आपको सिर्फ ए और बी में कमेंट करना है जल्दी बता कौन बड़ा है यह फरेक्शन बड़ा है कि यह बड़ा है वाइफाई के आज कहीं केबल कटी है परियाग राज में हमारे एरिया में एटल ब्राड बेंड की कहीं केबल कटी है रेल बायर में कहीं टेक्निकल इसु है आज सारी वाइफाई ठप है और बीएफनल तो सरकार ने मिल के बरबाद कर दिया बेफनल का भी फोर्यास कनेक्शन लगा था तीन वाइफ हाई थे यहां पर बेफनल तो पूरी तरह बरबाद है उसकी तो बात ही ना करो उसको तो लोग मिल के बरबाद कर रहे है ठीक है बहुत अच्छे अकमल जी बेरी गुड जितेंद्र गंगवार प्रिया तिवारी मंजू तिवारी अन्नू ठीक है सुनील जी बहुत अच्छे तो भाया यह इसमें कौन बढ़ा है आप बता लिए अप्पी और क्यूं में बत साततर इन मान बढ़ा है आप लोग सेलेक्ट कर लो फिर मैं यह बहुत बढ़ा बता रहा हूं इस मिस दो पी बढ़ा है क्यूं भडा है अगर पी ओन्साइट अब किबिन करो पी भार पायरट और क्यू और क्यूं फार क्वीण फैरेट मतलब तोता क्यून मतलब रानी कुईन या क्यून का बोलते हैं भई कुछ भी बोलते हूं चलो आप बताओ वस बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बेरे गुड सिल्पा के सरवानी बेरे गुड भई पी और क्यूं में आ जाओ कोई अकमल बहुत अच्छे अकमल जी और अहमद अली ये क्यूं बता रहे है एक कोई क्यूं बता रहा है कोई पी बता रहा है एक से गदा है हमें कुई और राजा और रंक तो नहीं बोलने को खा ना चलो देखो समझो मैं आपको फैक्ट बता रहा हूं मतलब की बात बता रहा हूं सो बात की एक बात वो यह है हर बराबर नहीं है क्या बोला इसमें अंस बराबर नहीं है जबकि हर बराबर है इसका मतलब यह है मेरे भाई समझो यहां पर कि पांच चॉकलेट है और खाने वाला साथ है एह में छे चॉकलेट है खाने वाला साथ है यानि खाने वाले बराबर हैं हिस्सेदार बराबर है और माल कम जादा है समझ रहा हुँ ना मतलब material खाने वाले बराबर है 37 इसमें भी है 37 इसमें है नीचे वाली गिंती का मतलब है कि उस चीजी की इतने पाट करने है इतने टुकडे करने है यानि ये चॉकलेट है जिसके 7 शरी एक नहीं है पाँच है पाँच चॉकलेट है जिसमें 7 भाग करना है मतलब हिंसा लगाना 7 जगा इसमें 6 चॉकलेट है इसमें भी 7 जगा ही हिंसा लगाना है तो भाई मोटी बुद्धी वाले भी सोच लें कि यहां 5 चॉकलेट में 7 हिंसा लगेगा यहाँ छे चॉकलेट में साथ लगेगा तो जाहिर सी बात है जादा जादा मिलेगा यहाँ यह बड़ा है यहाँ कहानी अलग है अभी इसके अलग भी कुछ होता वो भी बताऊंगा पहले सबर बनाए रखिए यहाँ भी वैसे ही है कुछ अलग है यहां दोनों में चॉकलेट जो है न वो बराबर बराबर है लेकिन खाने वाले घट बढ़ रहे हैं क्यों वहां भी ऐसे था का नहीं, वहाँ चॉकलेट अलग अलग था, चॉकलेट अलग अलग था, खाने वाले बराबर बराबर थे, यहाँ पे चॉकलेट बराबर है, काने वाले अलग अलग है, इसमें 19 में 22 हिस्सा लगेगा, और इसमें 19 में 77 हिस्सेदार हैं, इसमें 19 में किवल 22 हिस्सेदार हैं, तो बफरिंग ओफरिंग नहीं हो रहा, सब चल रहा है पूजा यादो, बहुत अच्छे, बेरे गुड तो भाया इसमें ये बड़ा है लेकिन एक बड़ी भारी मुसीबत तब आ जाती है जब ये भी न पता हो कि खाने वाले बराबर नहीं है इसमें हिस्सेदार बराबर नहीं है, माल भी बराबर नहीं है मटेरियल बराबर नहीं है, तब क्या होगा देखिए, इसमें हर हर बराबर था, आप बता लिए इसमें अंस अंस बराबर था, आप बता लिए लेकिन हाई रबा जब यह दूइनों न रहे तब का होए आओ इधर देखो जैसे मान लो कि मैंने लिख लिया यह P1 और यह P2 भाईया एमे 3 बटा 7 है एमे 2 बटा 5 है अब बताओ एमे तो कुछ बराबर नहीं है अब क्या होगा कैसे होगा कौन बढ़ा है जरा सोच के बताइए इन दोनों में कौन बढ़ा है P1 या P2 जल्दी करिए फिर मैं बताता हूँ पुरी कहानी इसके पिछे की क्या है देखिए आपको सिर्फ कोसिस करना है उनली कोसिस करना है भाई मैंने कहा था कि आज चार टॉपिक पढ़ाऊंगा इंटरनेट गड़बर होने की वज़ा से तब भी दो टॉपिक तो खतम होई जाना चाहिए यह टॉपिक आपके सामने स्क्रीन पे देखो है ना डिजिटल तरीके से हमने भी थोड़ा लिखना शुरू कर दिया है वैसे मेरी राइटिंग बड़ी गंदी-गंदी थी चलो इसमें दूफरा टॉपिक चल रहा है चार टॉपिक आपके सामने हैं आज का टॉपिक चलिए हाँ तो इसको करने का दो तरीका है पहला तरीका आप दसांब में बदलेंगे तो जीरो पॉइंट साथ चोग अठाइस साथ दूना चौदा पांच से जीरो पॉइंट फोर सम्थिंग वगरा वगरा ऐसे कुछ आएगा कुछ लोग कहेंगे बगवान ही कहां से आएगा इट असमलो वाला कैसे आएगा देखो इसर साथ का भाग तीन में करेंगे क्यों सही बोला न मैंने मैं बोलता ही सही हूं अर्दम तुम लोग समझो तब न देखो भईया साथ का भाग तीन में नहीं जायेगा एक बार जाएगा जादा हो जाएगा इसलिए सुनना बार जाएगा तो साथ सुनना साथ घटाएंगे तीन आएगा अब ऊपर पर यहसे उतार लेंगे, 4 बार जाएगा, और एक बार झरायो है, ना तो जना लोख बाबक बाइनाम योगा, पीर बार जीरो सकते हो दूबार उसे नहीं बढ़ाया तक अब भी फी ऐसा नहीं कि 12 बढ़ाया जीरो उतार फिर एक दसम्लो बढ़ाया जीरो उतार आप थीक है तो ये साथ दुना चवदा अब बार बार जीरो उतार सकते हैं छे आया फिलहाल हमें दो ही गिंती तक काम था मैंने लिख दिया ऐसा इसको भी बाग करोगे तो भाई यह 42 पेसा है यह केवल 40 ूर 40 पेसा है साली है सिंसल सी बात है लेकिन इसके चारचा कौन है यह या नि यह दू है यह लेकिन यह थौड़ा लम्बा टरीक है मतलब अजीब टाइब क्या यह तो आप कर लोगे लेकिन नशीबत बन जाती कभी-कभी जब ये थोड़ा से भाग बाग गड़बड हो जाता टाइम ज्यादा लग जाता है इसका करने का एक और तरीका है ध्यान देना गवर से देखना और कहीं जाना नहीं कहीं जाना नहीं तीन बटा साथ और दुई बटा पाँच ना चलो याद रखना तीन बटा साथ और दो बटा पाँच देखो बाबू आप सभी चैनल सबस्क्राइब जरूर कर ले ना तुरं सब्सक्राइब करिए बिल्कुल फ्री है अभी तुरं चैटिंग हटाईये जो आ रहे स्क्रीन पे और तुरं फट से सब्सक्राइब करिए जिससे भूल न जाए तीन बटा साथ और दुई बटा पांच यह बताव सभी को LCM आता है LCM आता है कि नहीं आता है कि नहीं आता है रहे जूटे बोल दो कि हाँ आता है कौन पूछने जा रहा है देखे कभी अपने आपको कमजोर नहीं समझना चाहिए हम किसी से कम नहीं हां और इसके पहले वाली बात हम नहीं बोलेंगे चलो देखो समझो तो बाई इन दोनों का क्या करेंगे LCM करेंगे तो देखो बाबू इन दोनों का LCM आएगा 35 फिर क्या करते हैं जो 35 LCM आया है उस में क्या करते हैं पता है उस LCM को पहली बिन के हर से भाग करते हैं LCM आया था 35 पहली बिन का हर है साथ साथ से भाग करेंगे साथ पचे 35 घटाएंगे जीरो आएगा यानि जब LCM में हमने भाग किया पहली बिन के हर से तो पांच आया पांच का इसमें गुड़ा करेंगे य समझते चलना LCM दोनों के लिए होता है तो इसके नीचे भी LCM 35 ही रहेगा अब 5 से भाग कर लो 35 में कितना आएगा साथ आएगा, साथ कदो में गुड़ा कर दो 14 देखो वही कहानी यहां मैंने बना दिया ना बना दिया ना यानि चौकलेट 15 है खाने वाला 35 है इसमें चौकलेट 14 है खाने वाला 35 है यानि चौकलेट घट बन रहा है खाने वाला बराबर है सीधी सी बात है भई 15 चौकलेट में 35 हिंस्यदार है 14 में 35 है इसमें जादा है एक्ठी तो जादा जादा मिलेगा यानि यह बड़ा है और इसके बाप जान कौन से हैं यह है यानि यह बड़ा है मतलब मेन यही तो था ना समझ गए ना भाई यह रूट फाइब के बैलू पूछने वाले आप बैसिक कलास में आईए यहां कुछ दूसरा हो रहा है भाग विदी से वर्गमूल निकाल लो आ जाएगा भाग विदी से वर्गमूल निकाल लिए रटने वाली चीज नहीं है मैथमेटिक्स में कुछ भी रट के याद नहीं किया जाता है रटा नहीं जाता है चलो डन ओके ठीक है तो आगे बढ़ें सभी समझ गए ना आब मुझे बताओगे इमानदारी से बताना अगर जो ना बताएगा ना कल से फिर तवबा तवबा होगा जान लो चलो देखो प इसका नाम है A और इसका नाम है C बताएगे अगर ये बढ़ा है तो A लिखना ये बढ़ा है तो C कुछ लोग सोचेगा कि B काहे नहीं लिखा भई B लिखते हैं तो तुम लोग B B लिख देते हो तो B B से तो मुझे वैसे भी बड़ी गिरणा है तो इस कारण से हम B नहीं ल लिक दोगे तो चलेगा इसलिए मैंने इसमें भी नहीं दिया आप सब्सक्राइए बार-बार कमेंट करने वाले को थोड़ा हाइड करिये जिसे थोड़ा लोगों के दिल को तसली मिले नहीं तो ये एकदम गंदगी फैला दिये हैं कमेंट सक्सन में इनको हाइड कर दीजिए फैज रजा कादरी को पांच मिनट के लिए हाइड कर दीजिए थोड़ा कोपड़ी ठंड़ा जाए इनकी फिराएंगे मुहमद तासूर जी बहुत बहुत दिल से धन्यवाद आपको इतनी फिकर करने के लिए चलिए आप ही लोगों के प्यार मुहबबत से तो जिंदा है थीक है इन में कौन बड़ा है यह निकालना है तो प्रिया थिवारी बता रही ही सीמה के सर्वानी भी सी बता रही और कोई बता है है नहीं मतलब यह दो लोग पढ़ने वाले है बाकी रह पैसे कर लिया था बही ऐसे म तो थोड़ा साट कर तरीका बता दू अगर दो ऐसी संख्याें है जिनका लसी में कालना है जो आपस में सहाभाज्य हैं क्या है सहाभाज्य हैं यानि को प्राइम नंबर है अब तुम कहोगे कि को प्राइम नंबर का है तो अब मैं इसके बारे में यहां पर नहीं बता पाऊंगा सब कुछ क्योंकि यह बेसिक मैद का हिस्सा है तो अगर कोई भी दो संख्याएं आपस में को होती है जिनका LCM सफ़ें से 1 होता है असलिया LCM नहीं HCF जिनका HCF सबीन होता है वो क्या होता है हो प्राइम नंबर होता है यह मैसेज नीचे जो इस उसक्रीन पर चल रहा मुझे आप दिखा यह मैसेज कच्छनों की मैत के लिए था यह कच्छनों की मैत के लिए मैसेज था जो इस स्क्रीन पर चल रहा है मुझे अब ध्यान आया ठीक है कोई बात नहीं आप लोग समझदार है इसमें कलाफ नाइन हटा दो बस बाकी सही है तो चले आगे बढ़े कोई दिक्कत कोई परइसानी कोई हैरानी किसी को नहीं ना चली in hep common wise थीक दियाए चलो ठीक है प्रेम सागर ठीक है भाई प्रेम सागर बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बेरे गुड चलिओ ठीक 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 तो हां ये बता दो एक ठीवर बता दो फिर मैं बताता हूं 9 बटा 12 और 8 बटा 18 इन दोनों में कौन बड़ा है इसका नाम Y है इसका नाम Z है बताई अगर यह बड़ा है तो Y वह बड़ा है तो Z जबाब दीजिए फटा पड़ बताईए अफने हाती बारी बहुत अच्छे चलो भाई कौन बड़ा है आगे कहानी करते हैं थोड़ा थोड़ा समझते जाओ ना देखो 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 इनको या तो आप असमलों में बदल लो या फिर इनका LCM कर लो तो भाईय जी बेरी गुड नो सत्य तिरसट इनका LCM आज आएगा 63 भाईया जब नौ से भाग करोगे 63 हमें बाबू तो साथ आएगा साथ का गुड़ा पांच में करोगे 35 आएगा उसी तरह इसमें भी करोगे साथ से भाग करोगे नौ आएगा नौ अठे ये बाहत्तर आएगा और ये 63 देखो ये हर-harm बराबर हो गया इसका अंस बड़ा है वह भीन बड़ी है यानि इनमें आठ बड़ाचा साथ बड़ा था जिनका सी जिन्होंने कहा था उनका सईझ था जिन्होंने सी कहा था उनका सईझ था ठीक है रिडिंग और टीचिंग बहुत अच्छे बेरी कि स्क्रीन पर आपके आगे हैं आज जुम्हें पढ़ना था चोटी और बड़ी विन्न आप लोग कर लेंगे तो कुछ और बता दीजिए थोड़ा सा फिर आगे बढ़ते हैं 13 बटा 29 और 28 अपान 17 इन दोनों में कौन बड़ा है इसका नाम यक्स है इसका नाम का लिखा था ई ऐसे ऐसे कोड होने चाहिए जो दूबारा पीछे वाले से मैच ना करें बताईए इन दोनों में कौन बड़ा है एक्स या इए ये कोड होते हैं नीचे इनका और किसी चीज से लेना देना नहीं होता है कोड इसलिए होते हैं कि हम समझ सकें आप लोग कहना कह चाहते हैं इसमें सबसे पहला जो आंसर दिया है वो भाई एक अहां मैंने कहा था अकमल जी तुम कर बढ़ा है रहे हो ठीक है बहुत अच्छे सुजीत कुमार काजल गुपता बरी गुड़ आप लोग सीख गए ना कौन बढ़ा है इन फ्रेक्शन में कौन बढ़ा है ये चारो टॉपिक पढ़ने थे जिसमें मैंने तीन टॉपिक करा दिये इसे क्या बोलेंगे एडिशन आप फ्रेक्शन इंग्लिस में आप इसे और भी कुछ बोल सकते हो मैं फिलहाल सीधा सीधा बोल रहा हूं इसमें दो तरह की फ्रेक्शन होती है पहला कंडिशन जब हर समान हो और दूसरा होता है जब हर असमान हो आप सबको मेरी बातें समझ में आ रही ना नहीं समझ में आ रही जब हर क्या हो असमान हो हर को बोलते हैं डेनुमिनेटर और अंस को बोलते हैं बैया नुमरेटर हमें एक बात बताओ आप लोग वो क्या है एक बात बताओ तुम वो क्या पता है अरे वो प्रापर फ्रेक्शन क्या होती है कोई एक्जामपल बताएगा इसके पहले मैं पढ़ाया हूँ न तो वो आपको आनी चाहिए प्रॉपर फ्रेक्शन कोई एक्जामपल बताएगा जल्दी से देखते हैं सबसे पहले कौन बता रहा है जल्दी करो मारकर में मैंने इंक भर लिया है अब यह चलेगा नहीं दवड़ेगा दवड़ेगा फोन का रिचार्ज खतम है इसलिए पापा का फोन लिए हैं फोन में हाट स्पार्ट भी आन होता है आप पापा के फोन से हाट स्पार्ट आन करके अपने में भी पढ़ सकते हैं हां चलिए ठीक है फीजा खुसर दीन का जबाब आ गया सबसे पहले कि जिसका हर अंस से बढ़ा हो जिसका हर अंस से बढ़ा हो वो प्रॉपर फ्रेक्शन यानि की उचित भिन का हला दिये इन्होंने सही जबाब दिया है बाकि साना परवीन ने इन्होंने लिक करके बताया है मन्जु तीवारी ने भी बताया है ठीक है अच्छा है तो आप लोग यह जानते हैं हम तो हम भिन्नों का जोड़ना सीख रहें आज क्योंकि डेलेड के यानी बीटीसी के समेश्टर में यह है ध्यान देना इसलिए में एक एक पॉइंट पढ़ाऊंगा जिनको आता है न समान हो देखें इनको क्या करना आपस में जोड़ना है इनके बारे में बहुत ही डीटील में तो मैं पिछली कलास में बता चुका हूँ अब ज्यादा नहीं बताना है यह दोनों हर समान है बराबर लगा के पहले हर लिख देते हैं जितना भी दिया है हम सेबन था तो दो जगा की बजाए एक जगा कर देते हैं उपर का जो भी अंसर इन दोनों को जो चिन होता बीच में प्लस या माइनस वैसे लिख करके ऐसे लिख लिया जाता है पांच में तीन जोड़ेंगे आठ बटा साथ आप सभी पढ़े हो मुझे यह बताओ एट अपांच सेबन इजा प्रॉपर फ्रेक्शन और इंप्रॉपर फ्रेक्शन जबाद दीजिए यह उचीत बिन्न है कि अनुचीत बिन्न है भाईया और आप लोग कलास सेर नहीं कर रहे हो यह बहुत बड़ी ना इंसाफ ही हो रही भाई आप लोग नहीं चाहते हो कि तीनों दिन पढ़ाए भाई बाबु आप लोग कलास को सेर करिए तभी मज़ा आएगी नहीं ऐसे मज़ा नहीं आ रही ठीक है इसका जबाब सबसे पहले कौन दिया है मैं उनका नाम देख रहा हूँ सबसे पहले इसका जबाब साना परवीन उसके बाद भीजा खुसरुदीन हरेन सिंग ठीक है यह improper fraction है यह improper fraction है मैंने आपको पूरा जगा दे दिया आप देख लीजी चलिए आगे बढ़ते हैं अब मुझे आप लोग एकात और जबाब देंगे फिर हम कुछ नया तरीके के सवाल में चलेंगे हम सिर्फ आपको concept सिखाना चाहते हैं बस और हमारी कोई दूसरी मंसा नहीं है इसका आंसर कितना आएगा भई यह 29 है 13 अपां 29 और 11 अपां 29 बताए जल्दी जबाब दीजिए लाइब नमबर 11 यूपी डीलेट पर्थम समेश्टर बिलकुल फ्री गडित की लाइब क्लास रात 10 बज़े से सुरू हो चुकी है जो की रात 14 बज़े तक चलेगी यह मैं लिख रहा था जो भी बोला ना इसको मैं लिख रहा था क्योंकि टेली गराम में भेजना है अगर आप डेली कलास की नोटिफिकेशन और लिंक चाहते हैं तो पीवीर स्टडी का टेली गराम चैनल आवस्ते जॉइन करें इसकी लिंक हो सकता आपको डिस्क्रेप्श ठीक है भाई इसका सबसे पहला जो जबाब आया है चांदनी कुमारी का है साना परवीन दूसरे नंबर पर है ठीक है इनमें भी हर समान है तो अगर हर समान है तो ऐसी स्थिति में इनको हर को ऐसे लिख देते हैं अंस को जो भी चिन्न होता है पुलस या माइनस दोनों करू लेकर होता है लगा के लिख देते हैं इनको जोड़ेंगे तो तीन एक चार और एक एक दो चौविस बटा उनतीस भी आप लोग इसको इंप्रापर फ्रेक्शन बताये थे ना यह बताइए यह क्या है प्रॉपर फ्रेक्शन है इंप्रॉपर है मनबेंद सिंग जब आप दीजिए सोनी देवी दीपा कुमारी प्रिया सुकला जल्दी जल्दी बताइए भई सोई यह नहीं ठंडी में सोने में मज़ा तो बहुत आती है लेकिन सोने से बहुत कुछ खो जाता है और यह जो उमरा और आवस्था चल रही ना हम लोग की इस में छोटी सी चीज खोना भी बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ता है तो इसलिए खोना नहीं है और खोना नहीं है तो फिर सोना नहीं है अब सोने का मतलब यह नहीं पागल हो जाना राद भार जागना है मतलब अपना काम धाम करके जो टार्गेट है उद्देश से करके तब ही सोना है चलिए इसका सबसे पहला जो भी जबाब आया है उन्होंने कौन है भाई वो प्रिया सुकला ने बताया है और साना परवीन दूसरे नंबर पे हैं ठीक है यह यह प्रॉपर फ्रेक्शन है सही बात है यह प्रॉपर है यह मतलब यह उचित भिन्न है यह ठीक है डन अब आप लोग भिन्नों का जोड़ना घटाना कर लेंगे ना बताये कर लेंगे ना लेकिन हाँ इसमें मैं आपको कुछ और नया बताने वाला हूं ध्यान देना बहुत ही भाई जाना नहीं कहीं है छोड की न जाना तुम आदे हजार करके बस उसके बाद तो फ क्लीब कहां होता है है ना कब चले जाएं कहां किसके साथ फरार हो जाएं कुछ पता नहीं कुछ लोग हम ही कुगरी आएंगे चलिए देखिए अब यह तो दो पद वाली भिन्न थी कि इसको पहले भीगोना पढ़ता है फिर सुखाना पढ़ता है जब तीन पद में हो जाए जैसे तीन बटा साथ धन एक बटा साथ धन आठ बटा साथ तब ऐसे इस्तिती में क्या करते हैं वो बताईए देखिए अब तक दो पद था अब तीन पद है देखो भाई यहां पर मैं आपको कुछ और इंपॉर्टन चीज़े बताने वाला हूं यह पद चाहे जितने दिये हूं इन पद से कोई मतलब नहीं है ठीक है समझिए तरीका वही लगाना है जैसे एक कुश्चन अगर मैं औ अगलो इसको गोंच दिया कुछ भी नंबर है 13 25 25 पलस 11 25 और प्लस ये 13 25 25 और प्लस ·फान 15 25 मैं जो तरीका बताया लगेज़ बिलकुल ऐसे ही ठीक है अजय शुकला बिल्कुल तरीका गलत है अभी ऐसा कुछ नहीं करना है कुछ नहीं करना है हरें सिंग दीपा कुमारी ठीक है बहिया इनके हर सभी में समान हैं बराबर करके हर समान ऐसे लिख देते हैं सेबन अंसंस को जोड लेंगे पहले में तीन है दूसरे में वन है अगले में आठ है अब निच्चे जगा नहीं इसलिए आगे लिख देंगे तो तीन एक चार आठ कितना होज़ेगा बारा बटा साथ जल्दी से बताईए टोयला पांस हेबन ये प्रॉपर फ्रेक्शन है या इंप्रॉपर है फटा पड़ बताईए जल्दी जबाब दीजिए बोलिए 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 कुछ भी बोलिए दिल से बोलिए बस कुछ भी बोलिए बताईए जल्दी करिए क्या है प्रॉपर है कि इंप्रॉपर है कि हुँ ठीक है सबसे पहला जवाब है हरें सिंग प्रिया सुकला भाई अगर आप इसका बता रही है तो ठीक है बाकी तो गलत है ठीक है यह अनुचित भिन्द है यानि इंप्रॉपर फ्रेक्शन है तो आप लोग भिन्द का जोड़ना सीख गए होंगे मुझे पूरी उमीद है जितने भी साथी जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें भाईया ठीक है सो मुआर मंगलव सब्सक्राइब बुद्धवार बुद्धवार मंडे ट्यूजिटे बेड़नेस डे सब्सक्राइब होता है कम समय में ज्यादा सिखाने की गारंटी आए अगले में इसमें सब में 25-25 है यह कितने भी पद का हो कोई फरक निपड़ता है लेकिन सभी के हर एक समान है ध्यान दीजिए 25-25-25-25 है न हम क्या करते हैं बड़ी फिलाइन खीच करके नीचे 25 एक जगा लिख लेते हैं पहली भिन का अंस 13 है फिर प्लस है तो प्लफ लगाया 11 है फिर प्लस है फिर 13 है फिर 1 है आप को गई कैसे हावा में लिख दिया यह देखो 13 यह 11 यह 13 यह 1 इनके सभी क हमने हर नहीं अंस अंस को जोड़ लिया इनको जोड़ दीजी आपस में अब जोड़ना घटाना तो आपको आता है यह इतने बड़े बकलोल तो है नहीं आप लोग इतना तो आता है यह 13 दूने 26 26 10 36 31 31 31 कितना आएगा भई सबसे पहला इसमें जो जबाब आया है उनका ना पर आपर है कि एक कुशन और क्या इससे मिक्स फ्रेक्शन बनाई जा सकती है सर्वन सिंग इंटर्टेन्मेंट बताइए जब आप दीजिए भाई देखे नाम की चक्कर में मत पढ़िए काम अच्छे करते रहिए नाम कुद होता है काम अच्छे करिए कुछ लोग आते हैं कमेंट में सर मेरा नाम बोल दीजिए मेरा नाम बोल दीजिए क्यों बोल दे कौन तुम आस्मान में तीर मार के आया हो काय बोल दे पढ़ाई करिए उत्तर सबसे पहले बताईए ना चाहते हुए भी आपका नाम बोलेंगी ना चाहते हुए भी बोलेंगे भले हमारी आपकी आपस में दुस्मनि हो लेकिन हम यहाँ पे करनाम जरूर बो लेंगे, अगर आप Жevाब देंगे सवाल का है ठीक है क्योंचसे इसे प्रॉपर फ्रेक्शन सजरी जो इम प्रॉपर फ्रेक्शन होती है उससे मिक्स फ्रेक्शन बनाई जा सकती है अब आप भिन्नों का जोड़ना सीख लेंगे जब भिन्न के हर समान होंगे जब भिन्न के हर समान होंगे तब आप भिन्नों का जोड़ना सीख गए सीख गए ना ये उपर मैं मिटा देता हूं तोड़ा गंदा सा उपर चला गया था इसलिए अच्छा नहीं लग रहा मिटा दिया मैंने जिनको बेसिक सीखना है ये कलास उनके लिए भी बहुत हल्पुल है आप कुछ नया सीखेंगे आईए आईए आपका ही इंतजार था देखिए 32 अपान 1515 प्लस 1313 अपान 25 देखो भाई आप क्या होगा अब तो इनके हर और समान नहीं है जबाब दीजिए क्या होगा जरा सोचिए एक मिनट के लिए फटा फट बताईए आपकी बार हमें लगता बच्चे उस दिन से ज़्यादा जुड़े हैं बहुत अच्छी बात है चलिए ठीक है खुशी हुई दिल को अंदर से कि आप लोगों ने कलास को सेयर किया है ना चलिए सबसे पहले प्यारे साथियों इनका लसीम करते है 15 और 25 का लसीम करना किसको किसको नहीं आता है इमांदारी से हाथ उठाईए जूट नहीं बोलना केरियर के साथ किलवार होता जूट बोलना चलिए हाथ नहीं उठा सकते हैं तो यजए बोलिए कि हमें नहीं उठाए यज यज एल सीम ठीक है तो भाइया इल सीम यह 25 है 15 है मैं इसे बेसीक तरीके से बताऊं तो थोड़ा लंबा होता लेकिन मैं बेसीक को इसको आल सीम बता ही देता हूँ यह तीन से कटेगा सबसे पहले अब क्यों कटेगा कैसे कटेगा LCM DTL में पढ़ाएंगे वैसे basic math में रात 9 बजे पढ़ाएं उसको जाके देख लीजिए ठीक है तो तीन पचे 15 फिर 5 से कटेगा 25 यह पांच एककम पांच नहीं यह वहाँ वह बनाएगा देखो गोंच उठा न ठीक है अब फिर पांच तो पचंपचीस तीन है पचात्तर यानि इनका LCM कितना आएगा भाई इन दोनों का LCM कितना आया बागु देखो यहां पर 25 ओके कुछ बुजा रहा है आये 75 जो LCM आया उसको ऐसे लिख लेते हैं उसके बाद क्या करते हैं बड़ी फिलाइन खीचते हैं अरे बड़ी सी मतलब छोटी सी समझने लाइक रहे बस अब जो समझना टॉपिक पकड़ना क्या कर रहे है ध्यान से देखिए पहले कि उसके बाद ऐसे एक हराई फंद आया और उसमें लिखा जो LCM आया था 75 पहली भिंद के जो हर है इससे इसको भाग किया तो बहिए पंदरा पचे पचात्तर से इस फाल आया जीरो तो जो भाग फाल आता है ना साथियों ऊपर कॉसियंड जी से बोलते हैं इंगलिस में उ इसको पकड़ के लाओ कहीं लिखो और गुडा का चिन्द लगा लेते हैं और जो पहली भिंद का अंस होता है ना इसमें गुडा करके रफा रफा कर देते हैं तो पहली भिंद का अंस है 32 यह 32 में गुडा कर देंगे तो 5-2-10-80-15-1-16 कितना आगे 160 इस 160 को यहां लिख द रफा देंगे हम 75 में 25 का मल्टी भाग करेंगे ऐसे बहिए जब यहां 55 करोगे तो 55-75-63 आएगा कितना आयगा तीन आएगा और तीन काफ इसमें गुडा करोगे तो तेरतीयां कितना होता है 49 कि बोलो होता है कि नहीं था-59 ना अब इसी को क्या करेंगे दोनों को जोड ल तोड़ने का तरीका और एक तो साथ है और अनौंतालिस है आप जराएक मिनट के लिए सोच ओ कि अगरी एक सो साथ हो छालीस होता तो में 160 कि 150 HOखे तो सिद्धा"-फिद्धा 200 हो जाता जीसे कोई दुकान्दार के अहां सामान लेने कि आप गए आपने 49 रुपय का गर सामान लिया न तु सबक्तानदार पहिले आपको ग्यारा रुपई मरस इंदेगा इतना 11 रूपए देगा उसके बाद कितना देगा जल्दी बताओ अगर आपने किसी दुकानदार को 200 रूपए का नोट दिया और आपने उसके थार्टी नाइन रूपए का कोई भी प्रोडक्ट परचेज किया कुछ भी तेल नोन खरीदा वैसे तो तेल नोन मिलेगा ने तो 49 चालिस दस पचास आपका हो गया है सीधा फिदा फिर देड़ सव लटा देगा यानि पहले एक बार गया रहा एक बार देड़ सु देगा तो सीधा विदा उसका इसाप समझ में आ जाएगा जोड़ घटा भी लेगा तो ऐसे इसको करेंगे 160 जोड़ेंगे 200 हो सब्सक्राइब एगा अब आपकी आपको जोड़ना आता है कैसे भी जोड़न लो यह वी कोई बताने वाली बात नहीं है ठीक है जैसरी सार्ट्स ठीक है भाई जैसरी बहुत अच्छे आप लोग कलास को लाइक कर रहे हैं सभी ना मज़ा तो आ रही ने बिल्कुल बहुत मज़ा आने वाली है बस रेगुलर बनिए हमारे साथ आईए पढ़िए यह हो गया सभी को लिख लीजिए लिख लीजिए मैं इसको मिट आके आगे बढ़ता हूं जल्दी करिये जिनको लिख लीजिए नहीं आता भाई यूटूब पे पीवी आरे स्टडी लिख के सर्च करिये मिल जाएगा तुरंट वीडियो मिल जाएगा हमारा मैंने बहुत अच्छे से लिख लीजिए बताया है एक चीज और सुनिए और क्या है अगर आप सातो दिन इस कोर्स को पढ़ना चाहते हैं तो आप पीवी आरे स्टडी अप्लिकेशन डाउनलोड करिये और कोर्स को आज ही जोईन करें नए साल पे इस समय 50% का डिसकाउंट भी चल रहा है तो आज ही पीवी आरे स्टडी अप डाउनलोड करके एंट नाइन नाइंटीन आप साथ अब यह बताएँ यहां पर एक आपको जनकारी नहीं मिलेगी वह क्या है क्या आपको लग रहां कुछ नहीं जनकारी है यहां पर हम में हम बताए फटा फटो ने कि कि बाइग जिवाई भ़ए भाजी कौन है यार मिए इसमें इंक निकल गई मेरे नाक वाग में लग गई बड़ा खतन नाख है हारी आजीब टाइब का केम कल इसमें होता है चलिए देखिये मैं बताता हूँ आईए पूजा भारगो ठीक है भाईया इनका पहले LCM निकालेंगे LCM देखिये यहां पर एक नई चीज यह है कि 1515 और 7 का जो LCM है न वो इनका गुड़ा करके मिलेगा ऐसा क्यूं होगा पता है क्योंकि किनी भी दो संख्याओं का जिनका LCM हमें निकालना है अगर उनमें कोई भी परकार का कामन गुड़नखंड नहीं है मतलब वन को छोड़ करके कोई परकार का कामन गुड़नखंड नहीं है तो उनका LCM हमेशा उनका गुड़ा करने पर ही मिलता है यानि इनका LCM वो होगा जो इनको दोनों को गुड़ा करने पर आएगा यानि 105 समझ गए ना बाकी LCM करने की कोई जरूरत है नहीं दन अब LCM में भाग करेंगे पहली भिन के हर से तो जब हम 105 में भाग करेंगे 15 से समझते जाना तो 15 सत्य 105 क्यों मैंने सही लिखा एक गलत मुझे लग रहा गलत है कटे गए नहीं मुझे लग रहा देखो 15 सत्य 105 सही है कि गलत है सही है ठीक है कुछ लोग सोचें हां गलत है तो भागफल आया था साथ सेबन आया था सेबन का मल्टीपल करेंगे भाई पकड़ के लाएंगे इसमें 38 में तो 7 8 56 के च्छा हांसी लाया पांच और सात्रीक एकईस पांच एकईस पांच 26 और फिर प्लस इसी कंडिशन को इधर भी अप्लाई करेंगे पहले साथ से भाग करेंगे 105 में जब सात्रा से भाग करेंगे भाईया तो तो भागफल साथ आया था वैसे अगर इसको साथ से भाग करेंगे तो भागफल पंद्रा आएगा पंद्रा का गुड़ा उन्नीस में करेंगे कोई आखनम और ये दिल मुश्कराया तो साथ ही कोई भूला याद आया कुछ लोग सोच रहा होंगे एका है अरे वो कहाना बजल में बजा रहे हैं दोस्ती है चलिए पंद्रा का गुड़ा इसमें करेंगे क्योंकि वहां पे पंद्रा आया था बही कर लो ये देख लो इसको भी बता देता हूं क्योंकि मैं बताई रहा हूं साथ एककम साथ घटाने पर आया तीन उतारा पांच साथ पचेपैंथिस अब इस जो पंदरा आया इसका गुड़ा करेंगे किसमें दूसरी बिन्न के अंस में अब पंदरा नमईया कितना होता है 135 पाड़ा आता न सभी को पंदर दाम में 150 होता है तो पंदरा नमईया 135 का 5 आशी लाया 13 क्यूंकि 135 अशे लिखा जाता है इसमें का 5 अगर यहां लिख लेंगे तो यहां पर 13 हां फिल बचेगा वन थरी थार्ट और पंदरा एकम 15 15 13 कितना होगा 15 13 कितना होगा वह सीधी सी बात है 15 15 30 होता है तो 15 13 मतलब दूइकम यह अठाइस 285 होगा की नहीं बता यह सही लिखा न मैंने इनको जोड़ लीजी आपस में देखिए यहां पर एक चीज और भी करना था क्या कुछ नहीं यह कटने वाला था ही नहीं 6 5 11 के एक हांसी लेक और 8 6 14 15 पांच हांसी लेक दूदू चार एक पांच क्यों भाई हम सही जोड़ें गलत परिया तिवारी जी बहुत अच्छे परिया जी बरी गुड ठीक है साना परवीन बिल्कुल सही है बहुत अच्छे काजल गुपता बरी गुड ठीक है तो भाईया इनको जोड़ लेंगे तो 550 5 105 आएगा यह आपस में किसी भी तरह से डिवाइड नहीं होंगे मतलब ये आपस में कोई भी इनके कामन गुड़नखन नहीं है वनको छोड़कर इसको हम आंसर लिख सकते हैं लेकिन हाँ ऐसे इस्तिती में अगर कहीं आंसर लिखते हैं अभी हमने आपको यहाँ एक इस्टेप और नहीं बताया तो इनको आंसर ऐसे नहीं छोड़ा जाता है वो गलत माना जाता है मतलब complete नहीं माना जाता है हाँ कोई गलत नहीं काट सकता है इसको लेकिन इसे एक लाइन और लिखा जा सकता है अभी तक तो हमें सिर्फ सिखाना था छोटी छोटी बाते इसलिए नहीं बताया लेकिन अब मैं उसको भी बता देता हूँ इनको एक लाइन और कर देना चाहिए वो क्या है आईए बताता हूँ इन्हें क्या करते हैं इन्हें प्रापर फ्रेक्शन के रूप में तो नहीं बदला जा सकता तो इन्हें मिक्स फ्रेक्शन के रूप में लिख दिया जाता है कभी भी आंसर को इन्हें प्रापर फ्रेक्शन में नहीं छोड़ा जाता है ठीक है तो वो कैसे करते हैं देखिए बताता हूँ अब 551 को भाग करेंगे 105 से बताइए कितनी बार जाएगा जरा सोच के बताइए हमें लगता पांच बार जाएगा 25 पांच एकम 5 तो 525 हो जाएगा न पांच बार जाएगा पांच 25 का 5 हासिल आया दो जीरो में गुड़ा किया तो पांच जीरो जीरो हासिल तो जुड़ गया दो और पांच एकम 5 ठीक है घटा लीजिए 11 में से 5 गया 6 ये 4 में से 2 गया 2 यानि 26 आया न वहीं कितना आएगा जितना ऊपर गया है भाग फल उचे सबसे पहले लिखते है बराबर करके आगे पांच और जितना सेज़फाल है उखोपड़ी पर हो जाता है जिससे भाग किये रहते हैं वह ऐसे ही रह जाता है यह इसका सही आंसर है सही तरीके पे लिखा गया यह कंपलीट है समझ में आरा फटा फट लिख लिजिए कच्छा बारा की मैथमेटिक्स बहुत जल्दी ही PVR स्टड़ी लहाबाद चैनल पे सुरू हो रही अगर आपके घर परिवार में कोई इंटरमीडियेट में 2023 की परिक्षा देने वाला है 22 की नहीं तो बहुत जल्दी ही हमारी कोशि से 10 जनवरी 2021 के पहले पहले कलासे आना सुरू हो जाएंगी ठीक है चलें फिर आगे तो ये था भिन का जोड़ना मुझे लग रहा बहुत लंबी कलास हो जारी भाई है समझाना पड़ता है थोड़ा बड़ा हो जाता है तो सातियों इसी तरह से भिन के घटाने में भी होता है मैझने तो टॉपिक देर सारे सोचा था लेकिन टाइम ज्यादा निकल जा रहा क्योंकि कुएस्टिन करवाने पढ़ते है तो बताने पढ़ते हैं डिटी अल में तो टाइम लग जाता है यह बताये कितने तक का पाड़ा याद है इमांदारी से बताना कोई जूट नहीं बोलेगा यहां किसी की गल्फेंड बॉइफ्रेंड नहीं देख रही बेज़ती नहीं होने वाली है और अगर देख देख रहा है रही है न तभी कोई बेज़ती नहीं है यार जिंदगी में आज के समय में ना जो कामयाब नहीं उसकी कोई इज़त नहीं समझ लो बस यहीं समझ के चलो कोई इज़त बचाने के लिए टालते हो वही हं वो जान जाएगा वो जान जाएगा किए नि renderedा इससे कोई सलूसन नहीं निकलता है लोग आजकल बहुत कुछ करते हैं ऐसे यहां तक मार्केट जाएंगे हाथ में अगर सबजी जोला में लेके आएंगे बड़ी बिजिती महसूस होती है पॉलिथीने लेके आएंगे लटका के दिखता हुआ आना चाहिए यह भी सरम की बात है कोई कि हम जोला में सबजी लेके आएंगे तो वह सरम की बात है लेकिन होता है आजकल लोग गाय चराने को बिजिती महसूस करते हैं लेकिन कुट्टा टालाने को बड़पन समझते हैं है ना कि चलिए आगे बात करते हैं अब एकाथ कुश्चन घटाना वाले में थर्टी फाइप अपांड ट्वेंटी माइनस कि यह थोड़ा कि एक तरीके पर चलते हैं छोटा-छोटा इनको करेंगे तो कैसे आएगा बताइए टेबल मैंने पूछा कितने तक याद है मनबें सिंग बोलने 40 तक याद है अच्छा यहां फेकना थोड़ी से लंब लंबा अभी पूछ ले 49 का बताया दो तो नहीं बता पाओगी आजय कुमार दीपा प्रिया सुकला ठीक है चलिए तो मैं बताता हूं इनके हर हर समान है ऐसे इस्तिती में अंस को ऐसे घटा लिया जाता है यह हर जैसे था वैसे मैंने लिख दिया यह मैंने 20 ही लिखाया थोड़ा गंदा लिखाया बस थोड़ा साफ लिख देता हूं ये लो थोड़ा साफ कर देता हूं ये लो इनको घटाएंगे छे आएगा नीचे 20 छे बटा 20 क्यों भईया सही एक आई नहीं अभी ये अभी इसे हम और भी सिंप्लिफाइग कर सकते हैं निकल जा तुम भी निकल जा चले एक नई पैन आपके लिए हम उद्गाटन कर रहे हैं ये देख लो क्योंकि ये ना अकेली थक गई है कि इसलिए दो रहेंगे सही रहेगा इनको दो से काटेंगे तो दो त्याहिए च्छा और दस तीन बटा दस आएगा कितना आएगा थ्री अपान ट्यन सभी को समझ में आया अब जल्दी जल्दी आगे बढ़ेंगे बिना बोले चाले चलो फटा फटा जाओ ये था जब भि इनको भी हल करेंगे ऐसे ही 3 पद में है ध्यान देना सबसे पहले लाइन लगा कि ऐसे बराबर लगा कि 11 लेंगे जो हर में रहेगा उनको एक जगा लिख लेंगे अंस वालों को ऐसे लिख लेंगे चिन्न के साथ पइले अठारा था फिर बारा था फिर फाझ था मैंने वैसे लिख लिख लि Gwen कि साथीओं यहां पे कुछ सीखना पड़ता आपको इस्टरन कि वो क्या है में बता रहा हूं देखियं यहां पर सिरह सिरहां प्लस प्लस जुड़ता है माइनस वाला कभी ने जुड़ता है माइनस वाला माइनस के साथ जुड़ जाता है तो आएसे इतिती में प्रिये साथियों या आपस में जुड़ेगा 18 माइनस ये 12, 5, 17, 11 ये ऐसे बनेगा क्योंकि माइनस का 12 है माइनस का 5 है कुछ लोग क्या करेंगे इसको पहले घटा लेंगे तो घटाएंगे 18 से 12 जाये तो कितना एगा भी 6 आएगा चे में से 5 जाया तब भी एक आएगा लेकिन यह हर जगा सही नहीं होता है कहीं कि ऐसा गलत हो जाता है बाकि यह तो सही ऐसे भी सही हो अब इसको घटाएंगे तो वह ना पानी ले बनाएगा समझ में आए ना इसमें किसी को कोई डाउट नहीं आप लोग कलास को लाइक करिए इतना समझ के चलिए कितना मुश्किल होता है पत्थर से बात करना समझिए कैमरों से बात करना इन गजट से बात करना है कोई इनसान इस कमरे में कोई प्राड़ी नहीं है एकात चुवा हुआ इधर उतर कुद्राव अलग बात है बाकि कोई यहां पर इनसान नहीं बैठा जिसे मैं बोल रहा हूं आप लाइन कलासों की बात अलग होती है आप लाइन में बच्चे सामने होते उनका रियक्शन दिखता है ला अगर लाइक सेहर करते हैं फोड़ा सपोर्ड मिलता है तो फुर्छा मोटीवेसन मिलता है कि हाँ ठीक है कर लो एसे ही है समझ रहे हम बाइपरी यह कुमार को ब्लक कर दिगे पढ़ाई इनके बस की नहीं है कुषग परीतम कुमार को ब्लक करिये चलिए हो गया ये डन आपने दो चीज़ सीख लिया घटाना सीख लिया ऐसे ही जो हर असमान होगा उसको भी ऐसे ही करेंगे आसमान हर वाला भी ऐसे ही करेंगे वो भी मैं बता देता हूं इधर आईए जैसे जोड़ना वाला बताया था वो ऐसे करेंगे आसमान हर वाला घटाना भी यह मैंने प्रीतम कुमार को बला करने को काहे बोला कुछ लोग सोचे होंगे तो जो इनका कमेंट देखे थे उनको पता है यह क्या लिख रहे थे मैं नहीं बोलूँगा यहाँ पर आईए देखिए यहाँ पर समझिए हाँ तो जैसे मैंने लिखा 32 अपान 16 16 माइनस 25 अपान 15 इनको आपस में घटा कि मुझे आंसर बताएए जल्दी करिए बहुत जल्दी कोसिस करिए कोशिस अउनली कोशिस है नए लहरों से डर करनां का पार नहीं होती और कोशिस करने वालों की कभी हार नहीं होती नन्नीफी चीटी जब दाना लेकर कहां चड़ती है बड़े पहाड़ वाए आसमान पे कहां जाती है यह ठीक अभी ताहर देख लेना आप लोग पढ़ लेना दाना लेकर कई बार फिसलती है फिर भी चड़ती है फिर फिसलती है लेकिन उसकी मेहनत वेकार नहीं होती है ना एक बार वो चड़ी जाती है कहां दिवाल पे आपने देखा होगा आपके घर में कहीं भी एक चोटी फी चीटी अपने से कई गुना ज़्यादा बड़ा वजन लेकर के चलती है क्यों वजब भार वार कोशिस करती है बले घिर जाए एक गेहूं का दाना खिसका के ले जाती है ना आप कहीं देखो गेहूं के टाई में देखना अपर एल मही में अगर खैठ मैं कहीं मिलता है पढ़ा देखना चीटिया उसको कैसे घिसेटती है कि दाना बार-बार घिर रहेंगे गिरेगा छूट जाएगा फिर घिर रहेंगे फिर गिरेगा ऐसे ऐसे लेकिन वह अपने बिल तक उसे घर्फिट ले जाएगे पक्का तो यह क्या है कोशिस होती है अनंतवार ठीक है तिवारी जी ने बता दिया है असी बटा दोसो चालिस और सोनी आदो ठीक है कोशिस करिए बताता हूं इनको आप लोग कर लीजिएगा आप हम बताएंगे भिन्न का गुड़ा क्योंकि यह भी वह ऐसे ही है जैसे अभी मैंने बताया था वह ऐसे ही है मल्टिपला फ्रेक्शन आईए अगले टॉपिक पर आईए आपका वेलकम है वैसे अगर देखा जाये तो जो भिन्न का गुड़ा है यह सबसे जादा आसान है बहुत आसान है बेरी इजी है आईए बेरी इजी वाला देख लेते हैं कैसे आईए चलिए देखे जिनको स्टेडी के टेली गराम चैनल पर हम सारी कलास जब सुरू होती है तो उसकी लिंक सेयर कर देते हैं तो डिस्क्रेप्शन में दी गई लिंक से आप पीवी आरे स्टेडी का टेली गराम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना देखे इसमें हर और अंस बराबर होने का कोई फरक निपड़ता है चाहे बराबर हो चाहे बराबर नहों इससे कोई मतलब नहीं होता है समझिएगा कोई मतलब नहीं होता हर और अंस बराबर है या नहीं बराबर है इन में सिर्फ एक के काम है सिद्धा सिद्धा उपर का उपर गुड़ा निच्चे का निच्चे गुड़ा बस ऐसे ही करते हैं बाकि कुछ नहीं करते हैं आई यह उपर का उपर में गुड़ा करेंगे तो तीन का दो में गुड़ा करेंगे ऐसे निच्चे का निच्चे में गुड़ा करेंगे यह हर चाहे बराबर है या कुछ भी है उससे कोई मतलब नहीं है ठीक है आप देखिये समझ यह यहां पर इनका क्या करेंगे भई यह मल्टीपल करेंगे बाभू तीन दून अच्छा सास सता उन्चास यह अंसर आ गया अब यह किसी से डिवाइड होगा भी नहीं 69 और 49 किसी से कटेगा क्या सोच के बताओ किसी से डिवाइड होगा क्या नहीं न किसी से नहीं कटेगा ड्राइड करके देख लिजिए आघिये अगला पर बढ़ते इसका अंसर कितना यहаю बहुत जल्दी बताएगए किविकि टाइम है टाइम स्टाइम बहुत कम है इसमें काम कर सकते हाल करने के पहले लेकिन वह बादमें बताएंगे क्योंकि अभी बतादेंगे तो आप हो जाएंगे चुछ लोग काएंगे कन्फूज कौॉन से पराणी का नाम है उसे बलता है कन्फूज मैंने कन्फूजी लिये बोला जिससे आप मो लिजिए अर्टिरिक 24 आठी कमाड़ दो दस तो तेरा अठे होता एक सो चार मंगलवार और बुदवार मंडे ट्यूजडे और बेटनाश डे को रात के दस से ग्यारा चलती है सिर्फ तीन दिन चलती है सब्ता में यूटूब पे फिरी कलास ठीक है बाकी अगर आप फिरी कलास के अलावां कंपलीट कोर्स अच्छे से ढंक से चाहते हैं हमारी बी आएपी सर्विस लेना चाहते हैं तो आप पी वी आरे स्टडी अप्लीकेशन प्लेई स्टोर से डाउनलोड करें सातों दिन पढ़ें घर बैठें और बड़े ही प्यार से पढ़ें कम समय में अच्छे से सीखें सिर्फ आनलाइन घर से कहीं नहीं जाना आना यह हो गया डन तो आप लोग सीख गये अब आई आपकोछ और करना है अउका करना ध्यान देना यापर समझी आप लोग मैं क्या बताने वाला हूं जरत हां समझे द्ध्यान से प्यार से समझीए भाईया इनको गुड़ा करने के पहले हम सिंप्लिफाई करेंगे यह तीन एकम तीन तीन तरिक का नो तो यह नया एक फ्रेक्शन बन जाएगा एक बटा तीन और गुड़ा यह दूई बटा पांच समझते चलिएगा टेंसर नहीं लीजिएगा पैन बहुत छोटी है इसलिए थोड़ा बलर दिख रहा होगा तो उपर का उपर गुड़ा कर लीजिए दो और तीन पचे पंदरा देखे यह एक प्रापर फ्रेक्शन के रूप में आ रहा है तू अपां वन फाइप फिप्टीन इफ लिए इसको अब आ गया और सिंप्लिफाई किया भी नहीं जा सकता यह अंसर हो गया लेकिन अगर हम इसको यहाँ पर ना काटे होते तो क्या होता वह यह तीन दून अच्छा नौपचे पैतालिस तब यह बनता छे बटा पैतालिस और छे बटा पैतालिस को फिर से डिबाइड करना पड़ता समझ गए ना कोई दिक्कात परिसानी नहीं चलिए ठीक है प्रीती अमके प्रजाबती सोनी देवी ठीक है अच्छी बात है आगे बढ़ते हम लोग आप लोग सीख गए तो उमीद है साथियों आप लोग हमारी बातों को बहुत ही दिल से समझ रहें समझ रहें ना आई ये आगे बढ़ते हैं चलिए तो ठीक है ओके गुड आगे क्या करेंगे जरा देखना देखना जरा देखना अब इन्न का गुड़ा आप सीख रहें ना मैंने कहा कि चाहे हर अंसमान हुए आसमान उनका डारेक्ट मल्टिपल कर लेते हैं लेकिन ठेर सा करवा देता हूँ समझिये है इनको क्या करने आपस में मढल्टिपल करके आंशर बताने है कोई बताएगा एंगे रगये है तो मैं बताता हूँ आईए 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 अये आपकी का तो UA इंतजार था को कि देखिए मैं बताता हूं हरेंज सिंग PBR study की फीज कितना होगा हरेंज जी भाई फिरी कलाश चलती यूटूब पे कोई फीज नहीं होता है यूटूब पे हम तीन दिन सब्ता में बिल्कुल फ्री पढ़ाते हैं कुछ भी नहीं होता है सब फ्री मिलता है बहुत पैसा आता करेंगे इनको मल्टीपल करना है लेकिन मल्टीपल के पहले इन्हें सिंप्लिफाई कर लीजिए इन्हें काड़ पीट लीजिए देखिए यह 14 है यह 28 है यह 15 है यह 9090 है यह आपस में कनेक्टेट है मतलब एक प्रकार से कामन गुड़न खंड से न यह 14 से भाईया कट जाए इस ने करेंगी एक नई फ्रेक्शन बनेगी टू अपानवं इन्टू वणाशाइट है कोई दिक्कत नई अभी यहां पर आगे अभी मामला हल नहीं अभी यह फिर कटेगी इस से यह कट रही तो ठीक है इस से कट रहे तो ठीक है अगर आसा नहीं हो रहा है तो गुड़ा म इसे यह भी कट सकता है इससे भी कट सकता है बस अरती य grow कि एक टित हर्कि होनी चाहिए और एक अन्स की है कि ठिक है एक गिंटी हर की होनी चाहिए या गिंटियंस की होनी चाहिए तो यह 2 से यह भी कट जाएगा दो एक कमदो दो त्याइशा फाइनल हो जाएगा भैया इनका अंसर देखते जाना यह ऊपर 1 अपान 1 इंटू 1 अपान 3 बचेगा कुल मिला के कुछ नहीं बचा तो 1 अपान 3 लाश्ट में बचेगा यह अंसर आएगा सामने से मैं हट गया हूं लिख लीजिए प्रिया सुकला प्रीतम कुमार अभी आइफोन सोनी दीपा कुमारी चलिए आगे बढ़ते हैं यह हो गया इसका जब आप जल्दी से फटा फटा बताईए इनीवन बोलिए जल्दी-जल्दी से देखो भाया देर नहीं करना है बिल्कुल देर ना हो जाए कहीं देर ना हो जाए जड़ा ट्राई तो करिए ना आईए मैं बताता हूं इनको सिंप्लिफाइड किया जा सकता है क्या हां किया जा सकता है ये 3 पचे 15 लेकिन गलत है 5 से कट पचम 25 और यह 5 यह 15 पांच से कटेगा तो 5 यह 15 अब देखो यह भी कट जाएगा भी 5 एकम 5 और 5 एकम 5 पांच 15 पचे पचतर ठीक है कोई दिक्कत नहीं समझे न इसको काट के 5 लिखा इसको काट के 1 लिखा वन अपांच 15 बचा इधर देखिए आपस में कटेगा नहीं तो फाइनल में बच रहा 38 अपांच 3 और वन अपांच 5 15 इनका जोड गटाना गुड़ा भाग करिए कुछ आए तो बताइए मुझे चल्दी करिए देखो आप कर ले जाएंगे कोई दिक्कत नहीं भाई यहाँ पर प्लस का चिन नहीं था बाबू यहाँ पर गुड़ा का चिन रहेगा अब यह आपस में मल्टिपल हो जाएंगे यह आपस में क्या करेंगे गुल मिल जाएंगे क्योंकि यह कटे पिटेंगे नीचे उपर कहीं से अब ऐसा नहीं कि तीन से पांच पंद्रा को काट दो नहीं बगल बगल नहीं कट सकता अगर एक उपर होता एक नीचे कहीं भी होता इस पर आइस पर कट जाता तो यह हो जाएगा आर्थी सपान 15 यह 42 ठीक है सपना राठ होर बेरी गुड प्रीतम सोनी देवी दीपा कुमारी कि आगे बढ़े कि हुँँ चलिए ठीक है तो हो रहा है कि दीरे दीरे आगे बढ़ रहा प्रोग्राम भाग भी हो जाए तो अच्छा है तो यह आप लोग कर लेंगे इन्हें आप यह बताए क्या इन दोनों में कोई कामन गुड अना नहीं नहीं कि देखिए आगर एक प्रकार से देखा जाया तो कामन गुड अन्घंड या और नहीं भी है तो आप कहोगे क्योँ confuse कर रहें आ जो हूँ है करें है भी और नहीं भी न इस से क्या मतलब है हाँ डेखा सबस्क्रन के जब है देखिए अगर समंझना है तो देखिए कि हाइये टोपिक पे इनके कामन गुदन खण है भी और नहीं भी है कामन गुदन खड़ इन के वन क्या है one और वन जो है वो सभी में कामन गुड़न फंध होता है इसलिए कि कोई इज्जत नहीं होती है खम कहेंगे कि इसके कोई कामन घुड़न खंड का मतलब को एक सान्ख्या जिससे 38 भी कट जाये और 45 भी कट जाये तो आईसी कोई संख्या नहीं है कि ऐसी कोई संख्या नहीं है यह क्या है आपका फाइनल अंसर इसमें आप कुछ नहीं करना है आप हमें देखना है भिन्नों का भाग देखो भाई समझे नहीं यहां पर भिन्नों का भाग कि डिबीजन आप फ्रेक्शन समझे यह जैसे मैंने लिखा यहां पर मने लिख दिया 30 चलो यहां डिबाइड बाई डिबाइड बाई मने लिख दिया 60 और यहां पर 90 यहां बीच में भाग का चिंद बना ध्या देना तो साथियों आइसी स्थिती में क्या करते हैं पहले हम अंस को वैसे लिख देते हैं पूरे इज्जत मान सम्मान के साथ ठीक है उसके बाद भाग की जगा पर गुड़ा का चिंद लगाते हैं साथियों और यह पलड देते हैं नभग और साथ को मृटई-पल्टी कर देते हैं तो साथ जो है वह नीचे चला आता apra उपर चला जाता है बस यहीं होता और कुछ नहीं होता इसमें एक परकार से ये भी क्या है ये भी एक परकार से गुड़ा ही है ठीक है समझ में आ रहा है सालिनी मिस्रा जी कमेंट आपका आ रहा है स्वमवार मंगलवार और बुदवार सब्ता में तीन दिन कला चलती यूटूब पे सब्सक्राइब करके रखिए देखते रहिए चलिए अ बुचल दिन के रूप में अब इनको करट पीट छोटा किया जा सकता है ठी मुड़ा के प्श्कार प्रती कर लिका। इनका प्रती चालते हैं तो तीन एक कम तीन दो दो चारती बटा चार आएगा इसमें और कुछ नहीं बुटा की नहीं कि साहता है क्लास के बारे में बताईए भाग वाला सवाल यही था बाकी और कुछ नहीं है क्योंकि यह भिन्न है तो इसका जो अंसर आएगा वो भिन्न के रूप में आएगा फ्रेक्षन फाम में आएगा चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं LCM क्या होता है LCM आप सभी जानते हो कि नहीं सबको पता है थोड़ा सा हिंड से दूँगा ज्यादा डीटियल में तो नहीं बताऊंगा थोड़ा हिंड से दूँगा देखिए भाईया जो LCM होता है यह इसका मतलब है लिस्ट कॉमन मल्टिपल इसी को हिंडी में पूरा पूरा एक सब्द में लगुत्तम समापवर्त बोलते हैं क्या बोलते हैं इसे लगुत्तम समापवर्त ध्यान देना जो HCF होता है उसमें समापवर्त तक होता है वर्त नहीं होता है दोनों में अंतर है मैं छोटा सा पहले इसका डीटियल बताऊंगे लसी में सीफ का फिर हम अपने इस टॉपिक पर आजाएंगे ठीक है समझीएगा अन्नु सुकला कमेंट आपका आ रहा है मन्जु तिवारी जी आपका भी कमेंट आ रहा है मोहित कुमार प्रितम सिंग और रवी संकर अंजली और भी बहुत से तमाम चात्र हैं सबके कमेंट समय आ रहे हैं सबर बना के रखिए आईए चलिए हाँ तो आगे हम क्या बोल रहे थे कि पहले LCM के बारे में थोड़ा सा आपको हम परिचित करेंगे देखिए साथियों यहां से थोड़ा समझना जैसे मैंने नंबर लिख दिया माल लेते हैं 4 और 12 हमें इनका निकालना LCM तो LCM में क्या करते हैं भाईया समझना थोड़ा सा दोनों नंबर के हम फैक्टर करते हैं यह आप जानते हो मैंने आपको बेसिक मैथ में यह सब पढ़ाया था यह सब बताया हूं नहीं आता है तो आप जीरो लेबल मैथ पहले करिए इसको बात में करिए यह इनके फैक्टर हो गए उसके बाद जो दोनों में कॉमन है यह यह देखो दोनों में common है, नीचे लिखेंगे LCM बराबर, दो-दो का जोड़ा बना इसमें से एक दो बाहर आएगा, इन जोड़ों में से एक दो बाहर आएगा, ये तीन अकेले हैं, ये तीन भी बाहर आएगा, इस तरह से इनका गुड़ा करेंगे दो-दूना चारतियां, इन 12 इनका क्या होगा LCM, एक्चुली आपको समझना में पॉइंट ये, कि जो दोनों में common था, उसमें से एक एक दो लिया ही मैंने, फिर जिसका कोई common नहीं था, जिसका कोई साथ ही नहीं था, लाश्ट में उसको भी उतार लिया जाता है, मतलब कहते हैं, कि जैसे मान लेते हैं कि स्कूल में कोई फंसन है, तो जो अपने स्कूल के बच्चे हैं, पहले उनको पुरुस्कार मिल जाता है, ऐसे समझेए, मान लेते हैं, मीठा वगरा मिल रहा है, परसाद वगरा मिल रहा कुछ भी, उसके बाद जो बच रहा है, उसे गरीब बच्चों में बांट दिया ज यह निवारा क्या हो गया थोड़ा सावर समझ यह LCM का मतलब क्या है LCM 12 इन दोनों का LCM 12 यह यह 4 और 12 का LCM कितना है 12 इसका यह मतलब है कि जब हम 12 में 4 से भाग करें इस 4 से तो यह 12 पूरा पूरा कट जाये 0 से सफल आये ठीक है और जब हम इस 12 में यानी LCM वाले में दूसरी संख्या से भाग करें दूसरी संख्या 12 थी तब भी क्या आजाए 0 आजाए यही इसका इतने का मतलब है ठीक है सरवन जी कोई दिक्कत नहीं है समझ गए अब हम इस पर थोड़ा HCF भी बता देंगे उसके बाद हम अपने टॉपिक पर दौण के चलेंगे फटा फट चलिए समझ गए सभी न ठीक है चलो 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 फटा फटा आजाओ वई HCF का मतलब होता हाइस्ट कामन फैक्टर क्या होता है हाइस्ट कामन फैक्टर आप लोग लिख लीजिए इसका इस पेलिंग लिखेंगे तो ज्यादा टाइम लग रहा वैसे भी समय नहीं है दोले नहीं आप सुन लीजिए और लिख ली जी अजो चीएप और फ्रवी कहा जाता है जी सीएफ समझे इसमें कुछ अलाग होता है दोनों में कॉमन में से एक नियन नंबर उतरेगा इन दोनों में से एक ठाइनल में चार 1 आजाएगा जो कॉमन नहीं है उसको यहां पे नहीं लिखा जाता है सिर्व इतना ही होता है ठीक है ओके यह हो गया डन समझ यह इसका मतलब क्या HCF का भाई HCF का मतलब यह है कि जो HCF आया है उससे भाग करेंगे किसको करेंगे इन दोनों नंबर को बारी-बारी यानि 4 से हम भाग करेंगे पहले इस 4 को तो 4 अजा 4, 0 और फिर इस 4 यानि HCF से HCF से इस नंबर को भाग करेंगे दूसरे वाले को 4, 3, 12 सेशफल कितना है 0 बात समझ में आई बहिए HCM HCF में दिये ही अंतर था कि HCF में हम उस नंबर से भाग करते हैं दोनों नंबर को बारी-बारी जबकि LCM में उस नंबर में भाग करते हैं दोनों नंबर से बारी-बारी सभी समझ गए बताइए yes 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 फटापड बोलो yes समझ गए ना देखिए इमांदारी से अगर पूरी कलास देखेंगे टाइम देगे पूरी गारंटी होती 25 में 25 मिलेंगे डियलेड में यह कभी नंबर नहीं कम होगा मैथमेटिक्स है इसमें मेक अप करने की जरूरत नहीं होती है इसमें वैसे बिना मुह दूले भी जाओगे मेथमेट के खिलाश में तब भी अच्छाए कासा नंबर मिलता है हमारा ँसमें क्योंistance का निहीं हमीट को इन चेहरे वाला मतलब का और प्लीक का जो पेपर होता है, हिंदी इंगलेजीर की किकी कुई अर प्लीक उप्यां उन्हें मेक अ करना पटता है मेक अ मतलब भुश्य क्षेफ है लिखना परता सुंदर सुंदर है राइटिंग नानी पड़ती यह नंबर नहीं मिलता अकसर लोग नहीं पढ़ पाते लेकिन मैत में अगर तुमको दो लिखना तुम आई से व इसे भी लिख दोगे पढ़ने में आ रहा है दो लिखा है नंबर नहीं करता है कोई क देखते हैं इसमें और आगे क्या है अच्छा टॉपिक तो LCM HCF वाला है ना ठीक है कल भिन्न का जोड़ घटाना भिन्न का गुड़ा भाग यह सब पढ़ दिया था आज होगा भिन्न का लासा और मासा चलिए टॉपिक पर आते हैं सोनी देवी जी कमेंट आपका आ रहा है आप लोग मुझे यह बताओ फिर अगर सीख गए हो तो 24 और 28 का HCF क्या होगा जल्दी बताइए 24 और 28 का HCF क्या होगा देखिए आपको कोशिज करना है फट अफट 24 और 28 का HCF क्या होगा परकास सिंग कोई प्राब्लम नहीं हो रही हो समस्या आपकी है हमारे यह कोई प्राब्लम नहीं D.E.L.E.D. मतलब डिप्लोमा इन इलिमेटरी या जू केसन इसका मतलब यह होता है ठीक है B.T.C. उपर जा रहा है कहा है फाइस्टमेश्टर मैथमेटिक्स ओके चलिए आईए आईए मनने पूछा कि 24 और 28 का HCF क्या होगा कुछ लोगों ने बताया जिनका नाम है रुद्र देव कुमार अराधना बलाक्सवरी अराध्या अनुपम ठीक है ट्राई करिए देखी वो बड़ी से बड़ी गिंती जिससे यह दोनों पूरी तरह कर सके बस वो बड़ीसे बड़ी गिंती जिससे दोनों पूरी तरह से कर सके वह ही HCF है सिम्पल सी बात है चलिए इनको किनारे रखिए आए कि कुश्चन है वन अपान थ्री है वन अपान फाइफ है और थ्री अपान सेवन का LCM बताइए यह में पॉइंट का सवाल है आज का कैसे करेंगे कितनी लोग बता लेंगे बोलो भाई आप लोग कलास को लाइक नहीं कर रहे हों यह बिलकुल अंदर से आत्मा जो है न रूठ जाती है ऐसे ऐसे नहीं चलेगा किसी का दिल नहीं तोड़ो फटा फटा आप लोग जल्दी से पहले कलास को लाइक करिए तब ही हम आगे कुछ बोलेंगे अब ऐसे काम नहीं चलेगा हमको मालूम है कि सरदी का मौसम है आप लोग रजाई कंबल में घुश के बैठे हो हम यहां फर्स पर वई से गूम रहें देख रहे हो हमें भी तो ठं का नहीं का है को देख एक थ्वड़ा कश्ट करिए अंगली से लाइक बटन टीक्अ चलिए बताते हैं कर लिए भी देख रहा हूं अभी जो नहीं कर रहे तेख रहा हम अभी तक जो नहीं कियार है ठीक है चलिए इनका सूत्र होता है जो फर्मूला है वो ऐसे आप समझ लीजिए अगर LCM निकालना है तो आप लिखेंगे LCM आफ क्या नुम्रेटर अपान HCF आफ डेनो मिनेटर यह पता नहीं स्पेलिंग सही है कि नहीं आप सार्च कर लें नुम्रेटर मतलब होता अंस और डेनो मिनेटर मतलब हार डेनो मिनेटर सही है न यानि सुन लीजिए भले हिंदी इंगलीज कुछ भी लिखा है सुना ही तो पढ़ता आपको अंसों का LCM करना है और हरों का HCF करना है बस यही कहानी है ठीक है यानि सीधी सी बात यह है कि हम इसमें आगे बढ़ेंगे तो अंस का LCM यानि 1,1,3 का LCM ठीक है हर यानि 3,5 यह 5 और यह 7 का HCF यही इसका आंसर होगा कर लेना है ठीक है ओके डन आगे बढ़ेंगे चलिए कर लीजिए फटा फट कर लीजिए तो भईया 1,1 और 3 का LCM मैंने आपको बहुत पहिले से बताया है कि दोनों क्या है इन में कोई कामन गुरंखंड नहीं है वन को छोड़कर तो इनका जो LCM होगा वो 3 होगा क्या होगा तीन होगा अब आपको LCM HCF हाना चाहिए जिनको नहीं आता है वो बेसिक मैद देखें रात 9 बज़े से 0 लेवल देखें क्योंकि इसके नीचे हम नहीं जा सकते हैं हरों का HCF यानी इन तीनों नंबर का HCF भईया यह आपस में किसी परकार के कामन गुरंखंड नहीं रखते हैं तो इनका HCF क्या होगा हमेशा 1 होगा क्या होगा 1 होगा तो क्या होगा यह 1 इस तरह से इसका जो आंसर है वो 3 अपान 1 होगा यानी हम कह सकते हैं कि 1 अपान 3, 1 अपान 5, 3 अपान 7 का जो LCM है वो 3 बटा एक होगा क्या होगा 3 बटा एक होगा यह होगया आंसर कुछ लोग जैसे नेहा बर्मा जी जैसे हैं वो इनका गुड़ा कर ले रहे हैं ए बगवान का ओआ जाओ जल्दी से HCF का मतलब होता है highest common factor multiple नहीं गुड़ा नहीं करोगे जो HCF आ रहा है उससे ये तीनों नंबर बारी बारी कटनी चाहिए जो लोग गुड़ा कर लेंगे बता 105 से कभी 3 कटेगा 105 आएगा इनका गुड़ा करने पर तो 105 से कभी 5 कटेगा 107 से कभी 7 कटेगा नहीं नच इनका गुड़ा नहीं होगा ठीक है किति या गेंप्ले बाई गेंप्ले ये रात के चलता है खलास 10 से 11 तोनों कि दिन होता है अगले पचे थीन दिन भी आवी से कर सकते हो चली आगे बढ़ते हैं क्यों हम आई कलद करें इक टाक है ना आगे चले चलो फिर दूऑ अध्य। कि की तीक इसमें थोड़ा सा बदल दे रहें कि लाव ठी duct कि बिना कोशिस कि यह जिंदगी में कुछ नहीं होता है कोशिस का मदलब कम से कम मुह तो खोलो गए थोड़ी तो मेंद करो गए तो इसमें मेहनत कर लो भाया कर लो कर लो हम् ऐता है यह देखिए यहां पर मैंने दो किया है तो यह तीन की जगा पर क्यूं क्यूं LCM अंस का LCM तो ये तो तीने रहेगा ये दो हो जाएगा दो एक तीन बाकी नीचे तो कुछ बदला नहीं है तो सब वही रहेगा तो कितना आएगा भई अच्छा बटा एक ठीक है सबसे पहला जबाब आ रहा इसमें जय किसन का इन्होंने पूरा नहीं बताया लेकिन रूत्रदेव कुमार ठीक है रूत्र देव बेरि गूड चलिये बहुत अच्छे बहुत अच्फे बवूद अच्छे बरि गूड चलिये ओके टन आगे बढ़े ठीक है भाई अभी तक सिर्फ 46 लोगों ने लाइक किया है बाकी लोग को क्या लग रहा है कड़वा लग रहेगा ये कलास मीठा नहीं लग रहा है जल्दी करिए फटा फट छे बटा एक आएगा सही बात है इसका जो दो एक और तीन का कि या लसीम है दो एक और तीन का सिम कितना आएगा ची आएगा या जर्फ इमें कम जो रहें कि आप लोग अच्छा कितने लोग उसल्दी में कम जो रहें हो छोता सा न बता है कि नहीं चोटा सा बताऊ जैसे मैं लिखा तीन दो और पांच इनका LCM क्या आएगा जल्दी बता दो फटा फट दौड के इनका LCM क्या आएगा जल्दी करिए क्या आएगा ट्राइ करते रहिए जितने भी नए साथ ही जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे देखो भाई अगर आप सब्सक्राइब नहीं करोगे तो फिर मुसीबत हो जाएगी आपके लिए आपके लिए मुसीबत हो जाएगी मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि आपको कलाफ नहीं मिलेगी अगली इसका सबसे पहला जो जबाब दिया होगा न सबसे पहले जबाब देने वाले रूद्र देव कुमार रूद्र देव के बाद योगेंद सिंग ठीक है बहुत अच्छे इन दोनों कमाल कर दिया सबसे पहले बता कि मतलब इन्होंने हंड्रेड लोगों को पीछे किया जिंदगी में थोड़ी थोड़ी उपलब्दी हासिल की जाती है इकठे कहों कि हम BMW खरीद के लेके आएंगे ना और पैसा जेब में साइकल खरीदने के बराबर नहीं है तो नहीं मिलने वाला है पहले टी साइकल खरीदो तेरी बाइक खरीदो हां फिर छोटी मोटी कोई कुछ खरीदो तब जाके BMW सपना देखो समझ रहे हो ना कहने का मतल लाख में जाए तब करोन में जाए ना तो वैसे क्या है यह मिआले चोटे चोटे परस्ट पहले करने चाहिए ऐला इज्ञत मिलती आत्मा को इय आए और इसको में 12 कर दिया इसको मैंने 33 कर दिया इसको मैंने 15 कर दिया 25 कर दिया चल भाई अब इसका अंसर कितना आएगा कुश्चन बदल गया ध्यान दीजिए कुश्चन बदल गया है मंजू जी कमेंट आपका आ रहा है और पहुच भी रहा है लेकिन आप पढ़ते रहिए बस चलिए जल्दी करिए इसका अंसर कितना आएगा देखते हैं सबसे पहले कौन बता रहा है इमानदारी से चलिए बता गया अन्स में क्या है बारा है यह बाई रूक जां में 12 फिर फीर है पिर फिर तीन जीनको को सम 47 स सीप हां वह फटा फट्रस को कर लेंगे इसमें कुछ नया नहीं है और इंको रहें लहके भूजाते रहेंगे रात Pepper कुछ on नहीं बारा पंदरा और तीन नहीं आता तो आप कलास देखिए मेनत करिए आएगा आएगा नहीं तो जाएगा कहां आएगा चलिए आएए हर में क्या है भई यह ताइटीस है पचीस है और साथ है इसका सभी जो सबसे पहले जबार दिया उनका नाम है हिमानसु सुकला पता नहीं सही बता रहे हैं गलत ठीक है आएए हम देखते हैं इनका लसीम बारा पंदरा और तीन का जो लसीम होगा वो क्या होगा भई लसीम का मतलब वो छोटे से छोटा गुड़ज जिनको यह तीनों नंबर काट सकें क्यों यहीं होता है नहीं जिनको यह तीनों नंबर काट सकें यह होता है आइए मैं तरीका सिधर कर देता हूं इसार देखिए लसीम करना सबको आता है प्यान बहुत पतली चल रही क्या दिखने लाइक नहीं है 12 15 और 3 देखो सबसे पहले 3 से कटेगा तीन चोग 12 तीन पचे 15 और 3 तीन से इसलिए काटने वैसे ही एकदम बेसिक रूल नहीं है अगर एकदम बेसिक जाओगे तो पहले आपको 2 से काटना पड़ेगा ठीक है तो पहले दो से काटना पड़ेगा फिर हम 3 से काट दिये तो 4 5 और 1 अब इसे 4 से काट दें तब ही ठीक है हमका अच्छा है एक वाला मेथड नहीं बताएं ठीक है तिन तरीका नो नो चोग शत्तिस यह ऐसे कर लो तिन तरीका नो पांचोग बीस नो दुन अठारा एक सोसी आएगा कितना आएगा इस तरह से जल्दी बताओ फटाफट कितना आएगा एक सोसी आएगा करके देखिए और बताइए सही एग नहीं एक सोसी आएगा ना लसी एम क्या आएगा एक सोसी इसका एक सीएफ करिए एच सीएफ का मतलब HCF का मतलब क्या होता है highest common factor देखिए वो 33 है वो 25 है कोई ऐसा common number तो है ने जिससे दोनों कट जाए 7 यानि इसका जो HCF आएगा वो 1 ही आएगा क्यों भाई ये लोग कहा जा रहे हैं कौन सी दुनिया में जी रहे हैं कौन सी दुनिया में जी रहे हो इसका LCM करना था कुछ लोग इसका HCF निकालके 60 लिखके मजे ले रहे हैं कहां जी रहे हो इसका वन आएगा ना भाईया इनमें कामन नहीं है कुछ भी 33 25 और 7 इनमें कोई भी हमें नहीं लगता कामन नंबर है सब अलग अलग है 180 बटाए किसका अंसर आएगा अराध्या ठीक है बहुत अच्छे संजना सुकला बेरी गुड असनिहा तिवारी बताइए सभी सही है कि नहीं कोशिस किया आप लोगों ने इस तरह से अगर कोशिस करेंगे तो बहुत कुछ होगा और आप आप लोग सेशन को लाइक भी करो भाई ऐसे मजा नहीं आ रही हां लाइक करते जाओ बीच-बीच में बताना ना पड़े यह चलो हो गया अब सभी कर लेंगे मुझे पूरा उमीद है कर लेंगे आप लोग लेकिन अब मैं इसी में नहीं करने वाला हूं अब मैं इसको मिटाओंगा क्योंकि बहुत हो गया आप लोग मुझे टेबल बताइए यह बताइए उन्नीस छक्का कितना होता बही मतलब नैंटीन सिक्स ज जिनके मुह में इसका अंसर तुरंत नहीं आया ना उन्हें बहुत पढ़ने की जरूरत है असनेहा जी इसके लिए आप बेसिक मेर्द देखिये पहले पहले बेसिक देखिये नहीं तो अभी LCM HCF का चैप्टर आएगा आगे तो पढ़ाएंगे अभी इसका चैप्टर आएगा डीलेड में तब पढ़ाएंगे यह देखो उन्नीश चक्का 114 भाई कोई बताया तो हिमानसु ने बताया देखो कुछ अलग अलग बता रहे हैं कोई अलग बता रहा है कोई अलग बता रहा है क्यों कैसे चलेगी जिन्दगी ऐसे आधी तो ऐसे बीत गई 25-26 साल 25-26 साल और बची है क्योंकि आज के इस पालूशन वा अले है कि 28 थोड़ा पतला चल रहा है रुक जबाई कि यह 12 यह 15 यह 45 यह 22 और यह 33 इनका बताइए LCM क्या होगा जल्दी करिए देखते हैं सबसे पहले कौन बता रहा है अनुपा मौर्या बोल रहा है हमारा LCM रांग है अच्छा LCM रांग है क्यों भाईया देख लेते हैं चलो हो सकता सही है बोल रहा हूं तीन तरिक का नो अच्छा तीन चोग 12 तीन पचे 15 तीन से काटा यहां पर गड़ण खंड में इसको बताईये आप लोग फिर बताते हैं अच्छा अभी आप लोग जा गें का ठीक है ओके तो यह तीन से जब कटा था यह भी वना जाएगा यही तुम्हें पूछ रहा था इतना देर से देखे कहीं कहीं हम जान बूच कि अगर छोड़ते ह करें हां कहीं कहीं मिश्टेक हो भी जाता है अईसा नहीं कि हम हर जगा सही करते हैं थोड़ा कभी तुरूटी हो जाती तो उसे भी पकड़िए तो यह यहीं पे खतम हो जाएगा को मिला के दूसर का तीन नहीं आएगा यह 4 से कटेगा यहीं पर यह 5 आ जायेगा यह 5 से काटेगा तीन चूङ बारा पंचे 60 यानि 60 बटा 1 आएगा देखिए यह वहीं हुआ ला आप लोगों को अगर पता है अगर आप लोगों को पता है आपने बताया और कोई पुछा है यहीं होगा तो आपने जिकर आने नहीं नहीं 48 नहीं 45 तो वही हाल है इसको बताइए चलिए जल्दी करिए फटाफट बहुत जल्दी करिए हाँ इसमें देखिए थोड़ा सा तुरूटी थी इसमें थोड़ी सी तुरूटी थी क्योंकि छे गुना बढ़ गया था जो अंसर था हो इसमें कितना आएगा देखिए तरीका सीख लीजिए बस फटाफट तरीका सीख लीजिए खाजा लाला फीसियल लाइक यूर सुनने से सिखर तक ओके ठीक है बहुत अच्छा भाई खाजा सिंग आईए इधर आईए इसको क्या करेंगे अनुपम मौर्या का आगया बहुत बड़ा अंसर आया है इनका अंसर देखके तो मुझे भी डर लग रहा है इतना बड़ा अंसर आया है देखिए सबसे पहले हम इसको सिंप्लिफाई करेंगे इतना बड़ा इसको हल नहीं करेंगे यह चार से कटेगा चार सते अठाइस चार तीयां ही बारा इसका एक नया फ्रेक्षन वनेगा से बनांथ री इसको भी काटेंगे फंद्रा एक पंद्रा पंद्रा तीयां पैतालीस तो एक वटा तीन अएगा इसको भी हल करेंगी 1, 2, 2, 1, 3, 3, 2, 2, 3 आएगा अब ये हमारा रियल में होगा जिसे हम हल करेंगे ठीक है ये वास्तों में है जिसे हमें हल करना है समझ रहे होना आप लोग आओ चलो जल्दी से अब क्या करेंगे हमें इसका पूरे का LCM करना है तो हम लिखेंगे अंसों का LCM अंसों का LCM बटे हरों का HCF ठीक है तो आजाओ भई अंसों का LCM यानि साथ एक और दो का LCM और तीन सम में तीन आ गया तीन का 3 का HCF HCF ओके अफनेहा तीवारी जी अंसर आया इनका कमेंट सबसे पहले आया आये देखिए सही है न भाई देखो साथ और दो इनका हमें क्या करना LCM करना है दोनो सह अभाज है एक परकार से बोलें को प्राइम नंबर है इनको हल करना बहुत है आसान है को प्राइम नंबर है इनका LCM इनका मल्टिपल हो जाएगा चवदा आयेगा ये तीन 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 सब एके हैं इनका हमें क्या करना है HCF करना है कुछ भी करना है सब एके गिंती है तो उसका क्या होगा सब ओही आयेगा क्या आयेगा वो बड़ी से बड़ी संख्या वो बड़ी से बड़ी संख्या जो इन सब को काट सके यहां सन्योग बस सब एक समान हो गया है तो तीन ही आयेगा क्या आयेगा भईया तीन ही आयेगा चलिए क्या आयेगा तो यह 14 अपांथरी हो जाएगा क्यों यही तो होगा ना क्या और कुछ होगा करके देख लीजिए गा फिर बताईएगा इनको हम अलग अलग नंबर मान के HCF निकालेंगे नहीं तो अगर एक के मान होगे तो इसका तो कुछ होगा ही नहीं भाई तीनों अलग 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 अंस है ना इसका अंस तीन है इसका हर इसका हर इसका भी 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 हर इसक सेम टु सेम हैं तो क्या होगा वह बताईये मुझे अगर इसी प्रस्न का हम है एचिसी अफ बोलें तो क्या होगा कोशिस करके मुझे बताईये और एक बात और बतातें बीच में अगर आप यापके घर परिवार में कोई एटल का ब्रॉडबेंड लगवाना चाहता है तो कि रुपया करके न लगवाए नहीं बहुत परिसान हो जाएंगे एरेटल ब्रॉडबेंड इंटरनेट बिल्कूल न लगवाएं मैं ये परचार कर रहा हूं एक परकारसी क्योंकि मैं लगवा के परिसान हो मैंने साल बरका रिचार्ज कराया 11,316 रूपय का 11,316 रोज कस्टुमर केर को काल करो रोज कभी केबल टूटी है कभी चल नहीं रहा कभी कोई विमारी है और होता कुछ नहीं परिसान करके रख देंगे आपका काम दंदा चोपठ हो जाएगा इसलिए बिल्कुल ना लगवाएं परिसान ना हो पहले से समझे चलिए HCF आप समझे इसमें सूत्र थोड़ा बदल जाता है एक परकार से ये समझे लो जो आपको निकलवाना है करना है अगर HCF करना है तो आप हरों का HCF करोगे अगर LCM करना है तो हरों का LCM करोगे बस इतना ही करना है बाकी कुछ नहीं ठीक है आईए तो यहां लिखेंगे अंसों का HCF HCF में HCF उपर रहेगा हरों का LCM तो चलिए इनका करना है बाई अंसों का HCF से बन वान और टू इसका HCF और हर में क्या था सब में 3-3 आया था तो 3-3-3 इनका क्या LCM उपर वाले का HCF क्या आएगा हम आगे बढ़े देखें यहां पर समझ यह सेबन वान और टू का HCF क्या होगा वाई वन होगा वन होगा और 3-3-3 का LCM की अगर बात करें तो क्या होगा जरा सोचिए कुछ लोग 27 बता रहें या जो भी बता रहें इधर साइट समझ यह अफने हाजी सिर्प पढ़ाई पर द्यान दीजिए यहां पर कोई परकार का ब कि चलिए इनका LCM कर लीजिए भाई देखो LCM सनियोग बस यह नंबर सब एक है लेकिन हमें अलग अलग इनका गुलनखंड करना पड़ेगा LCM वास्तों में होता क्या जरा सोचिए LCM का मतलब होता है ऐसी संख्या ऐसी छोटी से छोटी क्या गुडच जो इन सब से कट सके तीनों से तो वो तीन ही होगी तो सीधर से बात है क्या होगा थ्री क्या होगा थ्री तो आप कहेंगे वन अपान थ्री क्या कहेंगे वन अपान थ्री लेकिन कभी भी अगर अंकेले आपको तीन का LCM HCF करना पड़े तो नहीं होगा यहां यह अकेला नहीं है सभी अलग अलग इंती हैं ठीक है कि समझ में आया ना आगे बढ़ें किसी को कोई डाउट नहीं न चलें तो यह आप लोग समझ गए यहां पर सन्योग बस यह कुश्चन थोड़ा अलग टाइप कथा आप सभी कर लेंगे कि नहीं है बताइए भिन का LCM HCF सभी कर लेंगे ना थोड़ा अच्छा सवाल देते हैं अब अजीब टाइप का नहीं लिखिए सभी कर लेंगे ना ठीक है थोड़ा सुन्दर वाला सवाल लिख लीजिए लिखिए पांच बटा नो तीन बटा बारा और साथ बटा ग्यारा इसका एच्छी अब बताइए जल्दी करिए कलास का टाइम रात के दस बज़े से ग्यारा बज़े तक सोमवार मंगलवार और बुधवार को सिर्फ तीन दिन रेगुलर होती बस जल्दीज का अंसर बताइए जो टाइम पूछ रहे मैं उन्हें बताया हूँ देखो भाईय समझो अंसों का HCF करना है अंस क्या क्या है पांच तीन और साथ यानि हमें पांच तीन और साथ का क्या करना है हरों का HCM करना है हर में है 9 12 और 11 इनका क्या करना है LCM इनको हम थोड़ा छोटा भी कर सकते हैं क्यूं जरूरी है ऐसे लगाएं का ऐसे नहीं लगाना जरूरी है जरा समझना ऐसे करना तो मजबूर ही है इनको हम काट सकते हैं तीन एकम तीन तीन चोग बारा तो जहां पर तीन था वहां पर एक लिख लो यहां जहां पर तीन था वहां पर एक जहां पर बारा था वहां पर चार थोड़ा असान हो जाएगा ठीक है तो भहिया हो पांच और साथ का जो HCF होगा वन होगा नो चार और ग्यारा का LCM क्या होगा भाई बोलो जल्दी 396 भी बता रहे हैं रूद्र देओ रीतेस यादो भी बता रहे हैं ठीक है काजल गुपता मनीज पांडे और अभिलासा ठीक है कोशिस करते रहे हैं तो इनका जो LCM है वह इनका गुड़ा करने पर आएगा ऐसा इसलिए क्योंकि इन सभी नंबर में कोई परकार का कामन गुड़नखंड नहीं है वहन सब्सक्राइब को जोड़कर कि LCM-HCF इसके लिए अच्छे से आना चाहिए तभी कर पाओगे नहीं तो यह नहीं होगा जिनको LCM-HCF नहीं आता है वह PVR study की zero level में देखे या फिर YouTube पे सर्च करना अभी class के बाद में HCF PVR study जैसे class खतम हो जाएगी आप YouTube पे ऐसे सर्च कर लीजिएगा बोल करके लिख करके तुरंत आपको वीडियो मिल जाएगा और उस वीडियो में HCM-HCF दोनों पढ़ाया गया होगा ठीक है चाहिए आप HCF PVR study सर्च कर लेना या फिर LCM-PVR study मिल जाएगा तुरंत मिल जाएगा हमने चानबे हाँसी लाया नो और 13 33 33 37 हमें लगता है ज्यादा बड़ा हो रहा है दिखा देता हूं इतर दो चातिस गुडे 11 ग्यारा चक्का चाचाट हांसी लाया चे ग्यारा त्याही तैंटीश तैंटीश चे उन तालीश तीन्सो चानवे ठीक है 396 आएगा वन अपां 396 ठीक है ओके मनीश पांडे ये कैसे ऐसे हो गया आपका नीलमी स्टूडियो ठीक है रभी संकर गुपता बेरी गुड आगे चलें बढ़ें इसको मिटाएं हटाएं हो गया डन चलिए सभी को मेरी बातें समझ में आ रही है किकसी को कोई दिक्कत तकलीप परिसानी नहीं तो न नहीं न थीक है अब मुझे एक बात बताईए और छोटी सी वो क्या है इसमें से कितने लोग है जिनको LCM-HCF अच्छे से आता है और कितने लोग है जिनको नहीं आता है जिनको आता है वो P लिखके कमेंट करेंगे P फार पैरट और जिनका LCM-HCF कमजोर है वो क्यों लिखके कमेंट करेंगे क्यों फार कुईन जल्दी करिए ये कोड है फटा फटा आदा मिनिट के अंदर हम ये समझें कि आप लोगों को आखिर LCM-HCF आता है या नहीं आता है जिनको आता है उनको P बोला हूँ न क्यों यही तो बोला हूँ जिनको नहीं आता हूँ लगभग लोगों को आता है ठीक है मनीस, नीलम, हरेन सिंग, योगेन सिंग, पूषबा बर्मा, परदीप कुमार, रेखा देवी लगभग आता है कुछ लोग को नहीं आता है ठीक है कोई बात नहीं जिनको नहीं आता उनकी समस्या का समधान में तुरंते कर देता हूं अभी अभी मैंने बताया था फिर से बता देता हूं जिनको LCM HCF नहीं आता है आप अभी जैसे कलास खतम हो जाएगे ऐसे लिखना यूटूब पे LCM PBR Study Spelling देख लिजिए, स्क्रीन साट लेके रख लिजिए इसको सर्च कर लेना या फिर इसको तुरंद वीडियो मिल जाएगा मैंने DTL में पढ़ाया है देख लिजिएगा आज ही यह कल देख लेना चाहिए जाए बयाद रखना हाँ इसमें गुलनखंड विदी से LCM भाग विदी से LCM सब बताया है आपकी आदा घंटा की कम से कम कलास होगी पंदरा मिनिट की उसमें अभ्यास भी करवा दिया गया होगा सब एक्दम यह हंडेट परसेंट के सब्सक्राइब यह समध्वन आप लोगों का हो जाएगा एक मिनटी से चार्ज में लगा देता हूं होगत अदल आगे बढ़ें यह थोड़र डिस्चार्ज हो गया सिस्टम इसे चार्जम लगा देता हूं बस जाना नहीं करें चल्वागे बढ़ें कि चल्वाइब आजाओ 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 है हाँ है ठीक है कि ठंडी का मौसम है लेकिन अब गर्मी भी ओर रही दिरी दिरे सभी साथी फटा-फट इस कलास को लाइक करो बहुत बढ़ी उमीड नहीं है कम से कम हंड्रेड तो करिए और मुझे लग रहा है कलास भी बंद किया जाएका अभी लासा जी बहुत अच्छी बात है कि आप देर से आई हो आप ही कि जैसे लोग तो इतिहास रचते हैं जो लेट में रहते हैं हर जगा अच्छी बात है लेकिन अब टाइम तो खतम हो गया ना हाई यह आप समझ गए इसके बाद है दसमलो भिन क्या है दसमलो भिन और बोर्ड मास रूल बोर्ड मास रूल और दसमलो भिन हम आप लोग को बताएंगे लेकिन उसके पहले थोड़ा सा इसमें कुछ चीजें बता देते हैं इंप्वार्टेंट थोड़ा सा कुछ चीज है जो इंप्वार्टेंट है उसे सुन लीजिए वो यह है कि जैसे अगर कहीं तीन बटा पांच और यहां पर साथ बटा नौ लिखा है तो इसका मान कौन चुटकी में बता लेगा भाई कुछ लोग इसमें अरच जाते हैं बताईए फटा फट बताईए कुष्चन तो बहुत सारे करवा रहे हैं मनीश जी चल्दी करिए इसका मान कौन बताएगा चुटकी में ममता सिंग मैंने सब बताया है जो आप बोल रही ना मैंने सब बताया है सब बताया है सब बताया है तरीका बताया आप जाके सर्च करिए देखिए चलिए फटा फट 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 इसका जबाब सबसे पहले परदीप कुमार ने दिया है और अरीतेस यादो अनुपा मौर्या ये तीन हैं जो टॉप किये अभी और बाकी कुछ ऐसे भी हैं जिनका दिमाग अभी एक्टिब नहीं हुआ इतना देर में आएक मैं बताता हूं इसको करने का तरीका क्या है दो तरीका बताऊंगा इसको इसलिए बता रहा हूं कि इसका आगे काम लगता केलकुलेस्ण में आप लोग अरा जाते हो इसमें देखिए एक भिन ये है एक भिन ये है दोनों फ्रेक्शन फार्म में है है न तो भीया हो एक तरीका तो ये है कि आप पहली भिन लिख लीजिए पहली भिन को ऐसे लिख लीजिए तीन बटा पांच और फिर गुड़ा का चिन लगाईए दूसरी भिन को पकड़ के पल नौतरीक 27 और 535 यह आपका तरीका नंबर A था क्या था तरीका नंबर A बबलू यादो जी बबलू जी कमेंट आपका आ रहा है ठीक है बबलू और बबली सबका आ रहा है बस पढ़ते रहे हैं आँखों में नींदे न दिल में करार यह मोहबत भी क्या चीज होती है यार पढ़ाई वाली वो वाली नहीं उसमें तो ऐसे भी निन नहीं आती तो इसको थोड़ा करके देखिए मैथमेटिक से यह जो अच्छा एक चीज बताओ यह जो मोहबत हमेंने बोला यह कौन सी भासा का सब्द है क्या यह हिंदी है बहुत से लोग यूज करते हैं बहुत पूरी है कौन सा सब्द है कि आये इधर देखिए मैं कुछ बोलने वाला था वो पहले देखिए फिर बाद में तीन बटा पांच है इसका मैं क्यों बोला भी मतलब बताऊंगा पूरा पहले इसको देख लीगिए कि देख रहे हैं वैसे इसे लोग पईदा है एक ठी बोल मुस्लिम है इतनी कट्रता भर गई ना पिछले कुछ दिन से कि कपड़ों से भी लोग धरम पैचानने लगे हैं मैंने भासा की बात वोला सिवांगी ठीक है कमेंटार आपका आईए देखिए ये बी नंबर मतलब टाइप है एक परकार समझे लो इसमें बहरे का बहरे पर नीचे कर नीचे है तो तीन का गुड़ा 9 में करेंगे और 5 का गुड़ा 7 में करेंगे ये तरीका है अंसर दोनों में उतना ही आएगा बताइए यह यह बी दोनों में से कौन सा ज्यादा अच्छा लगा अप लोगों को अब बी में से कौन सा ज्यादा अच्छा लगा मतलब दोनों एक है तरीका है कुश्चन भी वही था आंसर भी वही आया ठीक है लेकिन मैंने तरीका थोड़ा अलग अलग बताया दोनों में बस अन्नु सुकला बोर्ड मास बस इसी के बाद बताएंगे इसके जेश्ट बाद आपको बोर्ड मास रूल पढ़ना है दोनों में थोड़ा तो अंतर है तरीके में बाकी है ठीक है सब वही है इसमें एक चीज मैं आपको और बता दूँ इसको हल करते समय देखिए कम समय में आप हल कर लें इसके लिए मैं इस तरह का और भी थोड़ा टापिक बता रहा हूं हमारी कोशिस है न बेसिक मैथ बिलकुल जीरो लेबल से मजबूत करना लेकिन अभी तो आप समेस्टर वाल हैं जिन्हें बीना पढ़े हम इसे पढ़ाई नहीं सकते हैं इसलिए इन्हें पढ़ाना मजबूरी है इसलिए इन्हें पढ़ाना क्या है जरूरी भी है मजबूरी भी है क्लास को लाइक करते जाहिए फटा-फट फटा-फट लाइक करते जाहिए भईया मजा नहीं आ रही यार मिया? और इंड़ा है ऐसे नहीं आ रही यह आ एक लाइक नहीं कर रहे हैं आफ लोग लोग आखिर क्या कि आ ये देखिए आओ अब मैं कुछ और बताने वाला था लेकिन कन्फ्यूज कर दिया भूल गया क्या बता रहे थे हाँ जैसे यहां पर मैंने लिखा 15 तो पहली भिन्द का जो अंस होता है उसको दूसरी भिन्द के हर में गुड़ा करते हैं यानी अंसा और हर दोनों भिन्द का आपस में डिबाइड हो सकता है यह कह सकते हैं इसको मैंने लिख दिया 25 आप समझना समझना अगर मैंने इसको 45 लिख दिया और इसको मैंने लिख दिया अब आपको वैसे नहीं करना है अब आपको वैसे नहीं करना जैसे बताया था उसके पहले कुछ और करना है देखिए अगर हम वैसे करेंगे तो पंदरा का गुड़ा 75 में करेंगे 25 का 45 में करेंगे ते बड़ा लंबा चौड़ा हो जाएगा है ना बड़ा लंबा चौड़ा हो जाएगा फिर गुड़ा करेंगे और फिर काटे बिटेंगे बड़ा टाइम बिच जाएगा एक काम करेंगे पहली भिन्द का है ये बाई अंस है ये पहली भिन् कटता है नहीं टन न बोलता है लेकिन लोहा फे लकड़ी अराम से कट जाती है वैसे तो कल जुग लगा है कल जुग में कुछ भी कुछ हो सकता है लेकिन रियल में देखो तो लोहा फे लकड़ी काटना आसान होता है लेकिन लोहा फे लोहा काटना आसान उतना नहीं होता है आ समल डूसर के का हर कार्ड दो या पहले कार्ड दो अगर रहा है तो तो भाई 15 से तो पाचीस कटेगा नहीं सीधा फिदा 15 गांकें 15 15 पाची पचाइबार्दार ककें लिए किस तरह न किया न 49,45, समझ में आया, अब ये अंस में 1 हो गया, हर में 5 हो गया, अंस में 9 हो गया, हर में 5 हो गया, क्या ये हर से ये अंस कटेगा, नहीं कुछ नहीं होगा, ये हर अंस कुछ कटेगा, नहीं कुछ नहीं होगा, एक नए फ्रेक्शन बनेगा, 1 upon, यहांपे देखो 5, बड़की ल में सबाल कर लेंगे इस तरह से क्योंकि आपको डीलेट का परिक्षा देना बिटीसी का यह कोई बहुत हाइफाइफ चीज नहीं है लेकिन जिनको नहीं आती उनके लिए बहुत बड़ी मुसीबत है बता है कि नहीं है ना अब क्या होगा जो तरीका बताया था वैसे कर लीज कर लेंगे गुड़ा करने के पहले हम यहां भी काट सकतें हैं काटें तो यह देखो पांचीकम 57,95 यहनी पांच बटा 9 आयागा फाइनल में कहने का मतलब यहां भी यह कट सकता था भी देखो कहां कटता भई यहां तो नहीं लग रहा था कटेगा एक बेटा पांच और नो बेटा पांच नहीं आफ कि नहीं पाँच बटनों आया क्यूंँ पाँच बटनों कहाँ से आए पधाउय ये पाँच और आधस्तों में अगर हम इनका गुड़ा करते ये तो पन्दरा का गुड़ा पचत्र में होता इसका आपस में होता तो पंदरा एकम पंदरा यार यह तो गलत करता है फेले भाई ये इससे थोड़ी करता है, ये मुझे लगता है गड़बड हुआ है कुछ, कुछ गड़बड हुआ है मुझे लग रहा है, थोड़ा रुकना, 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 थोड़ा गड़बड हुआ है, मुझे लग रहा है, एक मिनिट, ये सब एक कैम गुल मिल गया, रुकियेगा तो यह उसके कभी नहीं काट काट यह इस से कभी नहीं काट प्लाय यह कुछ गण थे रॉक रहे हैं । रही हैं रोकलियी है। ऑपर फिर लखते हैं इधार तो सही है इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन यहां मुझे गरबर लग रहा है। यह तो सही है। आएए यहां देखिये। यह यहां तो कुछ गरबर था। 15, 25, 45, 75। यही था ना। देखो भैये यह क्या है अंस हैं। यह 1 है दोफरी कीदिका यह अंस है यह आर है जब हम इन्ने हल करते हैं तो सबसे ऊपर वाली गिंती को सबसे नीचे में गुड़ा करते हैं बिच का बिच में, तो हम क्या करेंगे, इनको दूसरे तरीके समझेंगे, चलो इसको A लिख देते हैं, इसको नीचे वाले को भी A लिख देंगे, क्योंकि इन दोनों को आपस में गुड़ा होगा, तो A को A से नहीं काटना कभी, इसको B लिख देंगे, इसको B, अब B से B को नहीं काटना कभी, वो तरीका थोड़ा मुझे गलबर लग रहा था, आईए, यानि हम A से कोई भी B काट सकते हैं, और B से कोई भी A काट सकते हैं, ठीक है, लेकिन A से A अब B से B को नहीं काटना है, याद रहे, चलिए, अब हम A से A को नहीं काट सकते हैं, यानि 15 से 75 को नहीं काट सकते हैं, 15 स से हम 45 को काट सकते हैं तो 15 एकम 15 यह 15 तीयां 45 ध्यान रहा आंसर हो सकता है वही आजाए लेकिन तरीका वह गलब था तो यह 3 हो गया अब 20 हम कोई भी एक आट सकते हैं तो 25 एकम 25 और 25 तीयां इक आप 있고 उपर वन आया है नीचे इसमें वन आया है यहां पर देखो भई यह समझते चलते हैं तीन आय न एक बड़ी लाइन खीचर तीन आया चोटकी लाइन भी नीचे तीन आया ठीक है कोई दिक्कत नहीं है अब देखे बाहर से बाहर का गुड़ा अंदर से अंदर का भी ये भी में बताया था ऐसे कर लो तो तीन अपान तीन ये भी कट गया वन आया इसका फाइनल में आंसर ही एक आएगा क्या आएगा एक आयगा बीसुञी इसकी इसंग बिल्कुल सही वहन आयगा इसका आंसर देखो बह इसा नहीं कुछ लोग उतने पाठ वारा काट के वारल कर देंदे को गलत बढ़ार है बौई हो सकता है कोई मुश्किल नहीं है तो अगर आप पूरा कलास देखेंगे तो हम उसको उसी में सुधार भी करवा देते हैं तुरंट कभी-कभी अगर ऐसा भूल होता है तो यह हुआ करना, सबको समझ में आया ना इस तरह से मैंने इसको क्यों बताया क्योंकि ऐसे कभी-कभी हो जाता है लोग कंफ्यूज हो जाते हैं एक चीज और है इधर देखी जैसे तीन बटा साथ और इसके नीचे दो लिख दिया इसका अंसर कितना आएगा ऐसे कभी कभी आजाता है इसको simplify करना हो तो क्या होता है बताईए इसको कैसे हल करेंगे यह चोटी चोटी चीज है इसलिए बता रहें क्योंकि हमें आप लोग बाद में परिसान करेंगे अभी आगे पढ़ाएंगे इसलिए हमने सोचा कि लाइश्ट में थोड़ा टाइम है चलो बताई देता हूं दिखे इसमें एक साधी सुधा है और एक कुवारा है समझ रहे हो एक जोड़ी वाला एक हम जैसे अकेला है तो भाईया आभी तक तो दोनों जोड़ी वाले रहते थे अपना दुख दर्द साजा कर लेते थे लेकिन इसमें दोनों जोड़ी वाले नहीं है एक जोड़ी वा के साथी होई हैं पति पतनी दूंट है एक लोग अखिले तो क्या करते हैं यह देखो तीन घूत इसमें अंश भी है हर भी है इसमें सिर्फ अंस है हर नहीं है तो इसके भी हम हर की तलास करवा लेते हैं मतलब साधी नहीं हो इसकी गर्ल्फेंड बनवा देते हैं आओ देखो कैसे इसके नीचे वन लिख देते हैं ठीक है इसका भी क्या हो गया एक थोड़ा सा सपोर्ट हो गया अब इसको क्या बोलते है अब यह भी पूरा-पूरा दिखने लगा तरीका वैसे ही करेंगे बाहर का बाहर अंदर का अंदर को गूड़ा होगा तो तीन बटा चबद आएगा यह बात सई समझ में आया ना सभी को समझ में आया तो यह लगवाग एक घंटे की कलास होगे यह आप लोग समझ गये होंगे इसका एक फार्मूला बता देता हूं यह से समझ लो A upon B और अगर दूसरी भिन P upon Q है तो इसका फार्मूला बनेगा A Q upon BP ठीक है समझ गये ना यह सूतर है लिख लिजिए चाहे तो इस तरह के फ्रेक्शन अगर कहीं हल करने हैं तो अगर यह A upon B और P upon Q दो भिनने हैं तो A Q और BP इसका फार्मूला हो जाएगा यह याद रखिएगा आपको कुछ नहीं करना है